सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग का लेक्चर नंबर थर्टीन और आज से हम लोग रिकॉर्डेड सेशंस कर रहे हैं सो that कि सभी की प्रोडक्टिविटी मेंटेन रहे, है ना, आपकी भी और मेरी भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर थर्टीन। सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है, चाहे सी जी एल हो, चाहे C H S L, steno, M T S, C P O, सारे एग्जाम्स के लिए, ठीक है। First question, which part of human brain is responsible for walking in straight line? मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग है जो सीधी रेखा में चलने के लिए उत्तरदायी है? यानी कि आपको अगर मैं बोलूँ कि बेटा यहाँ से यहाँ तक एकदम सीधे चलना, इधर उधर नहीं, लेकिन अगर आप डगमगा के चल रहे हैं तो मैं समझ जाऊँगा पहली बात कि आपने चढ़ा रखी है। और जब आप चढ़ा लेते हैं ना तो आपका सेरिबेलम इफेक्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि सेरिबेलम ही रिस्पॉन्सिबल होता है आपके पॉस्चर और बैलेंस को मेंटेन करने के लिए। तो चलिए देख लेते हैं पूरे ब्रेन के कंपोनेंट्स और उसके डिफरेंट फंक्शंस को, यानी पूरा जो हमारा ब्रेन, क्योंकि जो हमारा ब्रेन होता है ये पूरे हमारे कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसको हम बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो फोर ब्रेन, जो हमारे ब्रेन का आगे का हिस्सा होता है, इसमें तीन चीज़ें होती हैं फोर ब्रेन में अगर मैं बात करूं। एक तो आता है हमारा सेरिब्रम, दूसरा आता है थैलेमस और तीसरा आता है हाइपोथैलेमस। तीन कंपोनेंट्स इसके आते हैं। सेरिब्रम रिस्पॉन्सिबल होता है मेमोरी के लिए, थैलेमस और हाइपोथैलेमस थोड़ा सा हो सकता है आपको ओवरलैपिंग लगे, लेकिन इसमें आपको डिफरेंस बताऊंगा। थैलेमस होता है पेन, किसी भी तरह का दर्द, बाहरी दर्द, अंदरूनी दर्द नहीं, जो आपको दर्द किसी के छोड़ पे के जाने पे होता है वो वाला दर्द नहीं, बाहरी जो एक्सटर्नल पेन होता है। हाइपोथैलेमस की अगर बात करें तो ये हंगर, भूख, प्यास, थर्स्ट, पानी वाली प्यास, ठीक है, स्लीप, और ये आपके बॉडी टेम्परेचर को भी रेगुलेट करने का काम करता है, बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने का काम। अब यहाँ पे कंफ्यूज हो सकता है आप इस बात को लेके हो जाएं कि जैसे सेंसेशन हुआ है और ये बॉडी टेम्परेचर रेगुलेशन, इन इसमें डिफरेंस ये है कि जैसे आपने कोई हॉट कॉफ़ी मग छुआ कोई भी, तो आपको जो बाहरी सेंसेशन होता है वो थैलेमस की वजह से होता है। लेकिन अगर आपका जैसे फीवर है तो जो इंटरनल बॉडी टेम्परेचर का रेगुलेशन हो रहा है वो आपका हाइपोथैलेमस की वजह से हो रहा है, ठीक है। अब इसका जो दूसरा कॉम्पोनेंट होता है वो होता है हमारा मिड ब्रेन। मिड ब्रेन अगर हम बात करें तो इसका ज़्यादा कोई कॉम्पोनेंट नहीं है, इसका फंक्शन आपको याद रखना है, it controls involuntary actions, it controls involuntary actions. Involuntary actions वो एक्शंस होते हैं, हमने पहले भी पढ़ा था जब मसल सेल्स पढ़ रहे थे, तो याद करिए हमारी कार्डियक मसल सेल्स और स्मूथ मसल सेल्स कैसी होती हैं, वो इनवॉलेंट्री होती हैं because उनको हम खुद कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो ये होती है आपकी, ये कंट्रोल करती है इनवॉलेंट्री एक्शंस को। अगर मैं एग्जाम्पल दूँ जैसे कि पीपल का जो साइज़ रेगुलेट होता है, पीपल का साइज़ यहाँ पे क्या थी आपकी स्मूथ मसल्स थी ना, और मैंने एग्जांपल बताया था आपको, ये मतलब ऐसे बताया था कि पीपल का साइज़ आपके कंट्रोल में नहीं है। अगर मैंने आपके आंख में टॉर्च मारी तो आपका पीपल जो है छोटा हो जाएगा, सिकुड़ जाएगा, आइरिस जो इसको कंट्रोल करता है वो इसको और छोटा कर देगा। रीज़न इसका है ताकि अमाउंट ऑफ लाइट ज़्यादा एंटर ना करे, तो वो आपके कंट्रोल में नहीं है, ठीक। और थर्ड हमारा पार्ट है जिसको हम बोलते हैं हिंड ब्रेन या फिर पीछे का जो मस्तिष्क है, ये तो हो गया आपका अग्र मस्तिष्क हो गया, ये मध्य मस्तिष्क हो गया और ये आपका पश्च मस्तिष्क हो गया जिसको हम बोल सकते हैं हिंड ब्रेन। इस हिंड ब्रेन की अगर हम बात करें, अगेन तीन कंपोनेंट होंगे। सबसे जो मेजर होगा आपका सेरिबेलम। ये सेरिबेलम रेस्पॉन्सिबल है जो मैंने लिखा पॉस्चर और बैलेंस के लिए। पॉन्स इसका दूसरा पार्ट है। पॉन्स क्या करता है, ये ब्रेन को स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्ट करता है। ये हमारे स्पाइनल कॉर्ड होती है, ये ब्रेन होता है, इसको कनेक्ट करने का काम होता है पॉन्स का, ठीक है। ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड को कनेक्ट करेगा। And the third is medulla oblongata, जिसको हिंदी में मेरु मज्जा बोला जाता है, मेडुला ऑब्लोंगोटा। ये आपको कंट्रोल करता है एएनएस को, ठीक है। Controls ANS. Now what is ANS? ANS is automatic nervous system. जैसे कि फॉर एग्जांपल इसमें आपका आ जाएगा रेस्पिरेशन हो गया, ठीक है, आपकी हार्ट बीट हो गई, ये सारी जो चीज़ें रेगुलेट होती हैं इनको हम एएनएस बोलते हैं, ऑटोमेटिक नर्वस सिस्टम, और आपका कंट्रोल करता है हिंड ब्रेन में जो मेडुला ऑब्लोंगोटा है वो। तो ये आप चीज़ समझ गए। और एक चीज़ यहाँ पे और ऐड करना चाहूँगा, फंक्शनल यूनिट ऑफ ब्रेन किसको बोलते हैं, जरा कमेंट में बताइए जल्दी से। फंक्शनल यूनिट ऑफ ब्रेन किसको बोलते हैं? ये बोलते हैं हम न्यूरॉन को, ठीक है। कभी कभी ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि एक न्यूरॉन और दूसरे न्यूरॉन के बीच की जो गैप होता है उसको हम क्या बोलते हैं। तो <clears throat> न्यूरॉन का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है। न्यूरॉन का स्ट्रक्चर पूरा तो ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ उसको एक्सप्लेन करने के लिए, इसमें इस तरह से कुछ होता है, ठीक है। न्यूरॉन का स्ट्रक्चर जिसमें सेल बॉडी होती है, इसका न्यूक्लियस होता है, एक्सॉन होता है और ये डेंड्राइट्स होते हैं। ये इस तरह से आपके निकले होते हैं, इनको डेंड्राइट्स बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो सबसे एंड में होता है उसको हम नर्व एंडिंग बोलते हैं, ऐसे करके नर्व एंडिंग। तो यहाँ पे ये एक न्यूरॉन है, आपको पता है कि एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन को सिग्नल देता है कि भाई जरा पहुँचा के आओ ब्रेन तक इस चीज़ को। तो ये है एक की नर्व एंडिंग, ये है डेंड्राइट्स, ये दूसरे न्यूरॉन है जिसके है नर्व एंडिंग। तो एक न्यूरॉन की डेंड्राइट और दूसरे के नर्व एंडिंग में जो गैप होता है ना उसको हम साइनैप्स बोलते हैं। इसको हिसाब से नोट्स में जो नोट कर रहे हैं उन लिखेंगे इस चीज़ को डिफाइन करके कि the gap between nerve ending of one neuron and dendrite of other neuron is known as synapse. खत्म question. The Indira Sagar dam is built over river Narmada in which of the following states of India. Indira Sagar बांध भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में नर्मदा नदी पर बनाया गया? कर्नाटक, गुजरात, एमपी या फिर केरला। इंदिरा सागर लिखा हुआ नर्मदा बनाया गया है, मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर थर्ड। यहाँ पे मैं कुछ डैम्स लिख रहा हूँ, उसको जल्दी से बताइएगा। एक तो आपका नर्मदा में ही है, उसका नाम है सरदार सरोवर डैम।
जो कि गुजरात में है, सरदार सरोवर डैम। गुजरात में आपका एक और डैम है, that is Ukai dam. Ukai dam आपका किस रिवर पे है? ये आपका उसी रिवर पे है जिसका ओरिजिन बैतूल प्लेट्यू से होता है और वो रिवर है आपकी तापी। नर्मदा का ओरिजिन कहाँ से होता है? अमरकंटक प्लेट्यू से होता है। ये रिफ्ट वैली में फ्लो होती है, वेस्ट स्लाइड में फ्लो होती है और ये आपकी अरेबियन सी में जाके गिरती है और वहाँ पे ये ईस्चुअरी बनाती है, ना कि डेल्टा क्रिएट करती है। विंध्या और सतपुरा के बीच में फ्लो होती है। अब यहाँ पे कुछ डैम्स मैं लिखता हूँ आपके। एक तो इंडिया का हाईएस्ट डैम, ठीक है, लार्जेस्ट डैम, और आपका हाईएस्ट लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट डैम। पहले तो ये देख लेते हैं। तो हाईएस्ट आपका कौन सा है? टिहरी डैम है, ठीक है। टिहरी डैम अगर बात करें, ये आपका है भागीरथी रिवर पे। किसमें? भागीरथी पे। लार्जेस्ट डैम की अगर बात करें, that is your Bhakra Nangal dam, ठीक है, भाखड़ा नंगल, और ये है आपका सतलज रिवर पे। लॉन्गेस्ट की अगर बात करें, हीराकुड है और ये है आपका महानदी पे, ठीक है। और एक चीज़ और कि अब मोस्ट प्रोबेबली आपको आपके वीडियो में टाइटल सब टाइटल्स भी मिल रहे होंगे, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो खासकर साउथ इंडिया से थे, उनको जैसे कुछ इंग्लिश मतलब समझ नहीं आती है ज़्यादा हिंदी, तो वो सब टाइटल्स का यूज़ कर सकते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं कि सर वो लिखा हुआ आ रहा है टेक्स्ट छुपा रहा है वीडियो को, अरे भैया डिसेबल करने का भी ऑप्शन होता है, वो अपने कैप्शंस को अपने आप इनेबल होगा, उसको आप जाके डिसेबल कर लो, वो बंद हो जाएगा, ठीक है। सतलज से हम लोग क्या क्या रिकॉल कर सकते हैं? राकसताल से निकलती है, शिपकिला से इंडिया में एंटर करती है, और क्या रिकॉल कर सकते हैं इससे? ठीक, शिपकिला से एंटर करती है इंडिया में, और ये इंडस की ट्रिब्यूटरी है। बाकी मैं कुछ और डैम्स लिखता हूँ, जैसे कि आपका एक नागार्जुन सागर डैम, ठीक है, नागार्जुन सागर और अलमाटी डैम, ये दोनों एक ही रिवर पे हैं आपके, नागार्जुन सागर एंड अलमाटी। फिर आप यहाँ पे बताइए एक मेट्टूर डैम, ये किस रिवर पे है? मैथॉन डैम, और एक और लिख देता हूँ चलो यहाँ पे मैं, पंचेत डैम, ठीक है, पंचेत। तो अगर नागार्जुन सागर और अलमाटी की बात करें आपकी कृष्णा रिवर पे, वही कृष्णा जो आपकी कहाँ से निकलती है? महाबलेश्वर, महाबलेश्वर जो कि वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट का पार्ट है वहाँ से। मेट्टूर डैम है आपका कावेरी नदी पे, वही कावेरी जो, जो ब्रह्मगिरी हिल्स ताल कावेरी से निकलती है, ठीक है, कर्नाटका से। मैथॉन की अगर बात करें तो ये है आपका बड़ाकर नदी पे, ठीक है, बड़ाकर। और पंचेत है आपका दामोदर, वही दामोदर जिसको बोला जाता है sorrow of Bengal, sorrow of Bihar किसको बोलते हैं ये आप कमेंट में बताएंगे। याद ऐसे रख सकते हैं कृष्णा की कि अर्जुन को उपदेश किसने दिए थे? अर्जुन जी को कृष्ण जी ने दिए थे भगवत गीता में, और कृष्ण जी ने बचपन में माटी खाई थी, तो नागार्जुन सागर और अलमाटी डैम आपको ऐसे याद हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ये, the total pressure of a mixture of ideal gas is gases is the sum of partial pressure, this is dash law of partial pressure. तो इनमें से किस लॉ को लॉ ऑफ पार्शियल प्रेशर के नाम से भी जाना जाता है? डाल्टन्स, बॉयल्स, चार्ल्स या फिर अवोगाड्रोस? सही आंसर होगा डाल्टन्स। डाल्टन ने दिया था लॉ ऑफ पार्शियल प्रेशर। इन्होंने ये बोला था कि ये कोई गैस है, उसका जो टोटल प्रेशर है ना, वो उसके जो स, उसके जो कॉन्स्टिट्यूएंट गैसेज है उसके सम के बराबर होगा। Capital P is equals to small P one plus P two, जितनी भी आपकी कॉन्स्टिट्यूएंट गैसेज हैं उसके पार्शियल प्रेशर, मतलब उसके प्रेशर के बराबर होगा। ये डाल्टन ने बोला था। Dalton's law of partial pressure बोलते हैं। एक डाल्टन का इन्होंने एटॉमिक थ्योरी भी दी थी, परमाणु सिद्धांत जिसको बोलते हैं, ठीक है, एटॉमिक थ्योरी ये इन्होंने दिया था। जो लॉ ऑफ पार्शियल प्रेशर है, ईयर भी आपसे पूछ लेता है, 1802 में दिया था। बाकी भी देख लेते हैं, बॉयल्स, चार्ल्स, अवोगाड्रोस, बिकॉज ये भी इंपॉर्टेंट है। तो बॉयल्स लॉ अगर हम बात करें तो बॉयल्स लॉ ये, ये बोलता है PV is equals to constant, और जब मैंने लिख दिया PV is equals to constant, that means कि जो गैस का प्रेशर है, गैस का जो प्रेशर है इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है, इज बोल सकते हैं inversely, inversely proportional to the volume, यानी कि जो दाब है वो आयतन के व्यतिक्रमानुपाती, ऐसे कुछ हिंदी में बोलते हैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल को, तो वो है, ठीक है, वो आप साफ साफ देख पा रहे हैं। और ये कब इन्होंने दिया था, 1662 में दिया था, 1662 में, ये इंपॉर्टेंट है। देन अगर हम चार्ल्स लॉ की बात करें तो चार्ल्स लॉ में सिर्फ आपको एक चीज़ याद रखनी है, दैट इज कि volume of an ideal gas is directly proportional to the absolute temperature. ये आपको याद रखना, ये कब दिया गया था, 1780 में दिया गया था। इसी पे फर्दर इम्प्रोवाइजेशन किया था हमारे गेलुसैक भैया ने। ये जो गेलुसैक भैया हैं इन्होंने इस पे फर्दर इम्प्रोवाइजेशन किया था, और इन्होंने वही ऑलमोस्ट सेम चीज़ बोली थी कि volume is directly proportional to the absolute temperature, और इन्होंने इन्होंने हम law of combining volume of gases ही बोलते हैं, law of combining volume of gases, volume of gases के नाम से भी जानते हैं। और आप क्या यहाँ एक, हाँ एवोगैड्रो जो आपका ऑप्शन में था, ठीक है, एवोगैड्रो लॉज, ये बोलता है equal volumes, equal volumes of all gases, equal volume of all gases at same temperature, same temperature and pressure have the same number of molecule. यानी कि अगर हम सेम वॉल्यूम ले गैसेस के, जो कि जिनका टेम्परेचर और प्रेशर सेम है, तो उनके सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल मिलेंगे, have the same number of molecules. ये बोला था हमारे एवोगैड्रो जी ने। कब बात ये बोली थी ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज बॉयल्स से क्वेश्चन आ चुका है, चार्ल्स से कि कब हुआ था, बाकी एवोगैड्रो से अभी तक ये नहीं है कि कब ईयर था वो, तो ईयर उतने क्यों फालतू में पढ़ना आपको, ठीक है, लोड कम रखें अपने आप पे। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे सही आंसर होगा डाल्टन्स। अच्छा, कुछ और लॉ है, जैसे कि आपका एक केपलर्स लॉ होता है, ठीक है, Kepler's law is related to planetary laws, ये आपका एक प्लेनेटरी लॉ है, ठीक है, जिसके बारे में हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। तीन लॉ दिए थे इन्होंने केपलर्स ने इस पर। Which of the following statement is not correct regarding the laterite soil? Laterite मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है?
कल के ही निट्टो सीरीज़ में पूरा सॉइल टॉपिक हमने कवर किया था, किया था ना, जल्दी से रिवाइज करें उस चीज़ को। सबसे पहले तुमने ये पढ़ा था कि स्टडी ऑफ सॉइल को क्या बोलते हैं, पीडोलॉजी बोलते हैं। इंडिया में सबसे ज़्यादा आपको एलुवियल सॉइल देखने को मिलती है, 40% ऑफ इंडिया का एरिया कवर के रख करके रखती है। इसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, न्यू एंड ओल्ड। न्यू को हम बोलते हैं खादर और ओल्ड को हम बोलते हैं भांगर। न्यू को बोलते हैं खादर और ओल्ड को बोलते हैं भांगर। अब यहाँ पे ठीक है, न्यू खादर एंड ओल्ड भांगर, ये ज़्यादा थोड़ी सी आपकी प्रोडक्टिव होती है। फिर हमने दूसरी पढ़ा ब्लैक। ब्लैक सॉइल को हम ब्लैक कॉटन सॉइल के नाम से जानते हैं, इसको हम रेगर के नाम से जानते हैं और कॉटन सॉइल के नाम से इसलिए जानते हैं बिकॉज कॉटन के प्रोडक्शन के लिए सबसे बेस्ट सूटेबल सॉइल है ये। कॉटन से हमने याद आना चाहिए कि इसको प्रोडक्शन के लिए 210 फ्रॉस्ट फ्री डेज रिक्वायर्ड होते हैं, frost free days. Black soil आपकी इम्परमिएबल सॉइल होती है, वाटर को जल्दी परकोलेट नहीं करती है। इसमें सेल्फ प्लोइंग कैरेक्टरिस्टिक होती है, स्वजुताई वाली इसमें कैरेक्टरिस्टिक आपको देखने को मिलेंगे। दैट इज़ ये जब ड्राई होगी तो क्रैक्स डेवलप कर लेती है और अगर पानी पड़ जाता है तो स्टिकी हो जाती है। सारी चीज़ें आपके नोट्स में लिखी हुई हैं, ठीक है, इस वजह से मैं जल्दी जल्दी बस रिवीजन पर्पज से यहाँ पे लिख रहा हूँ। फिर हमने पढ़ा रेड एंड येलो सॉइल में ये पढ़ा था पीडमोंट जोन ऑफ वेस्टर्न घाट में देखने को मिलती है, वहाँ पे देखने को मिलती है जहाँ पे एरिया होते हैं लो रेनफॉल के, एरिया ऑफ लो रेनफॉल में हमें देखने को मिलती है। और रेड सॉइल येलो में कन्वर्ट हो जाती है अगर हाइड्रेटेड फॉर्म में हो जाती है। इसको सॉइल ऑफ ऑमनीबस ग्रुप भी बोलते हैं बिकॉज इसमें काफ़ी सारी कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलती हैं। रेड होती है due to presence of iron oxide. Alluvial में हमने एक और चीज़ याद करी थी कि ये रिच होती है पोटैश में, रिच होती है पोटैश में और पुअर होती है फॉस्फोरस में। और याद भी कैसे किया था आप लोगों को पता है कि माचिस में फॉस्फोरस होता है उस तरह से। और आखिरी हमने, हमने पढ़ा था लैटेराइट, एल से लैटेराइट और एल से लीचिंग। इसमें लीचिंग होती है। लीचिंग क्या होती है, जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो इंपॉर्टेंट जो मिनरल्स हैं वो वॉश अवे हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको हाई रेनफॉल एरिया में जहाँ पे हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल होता है वहाँ पे आपको देखने को मिलती है। तो ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। और लैटेराइट सॉइल की अगर बात करें तो कैश्यू नट्स काजू की खेती के लिए आपके यूज़ की जाती है और इससे ईंटें भी बनाई जाती हैं, तो इसको ब्रिक सॉइल के नाम से भी जाना जाता है। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, हम ये हमारी जितनी भी इंडियन सॉइल है इनमें नाइट्रोजन की कमी है, ह्यूमस की कमी है। ये सारी सॉइल के लिए कॉमन है, alluvial black, red and yellow और लैटेराइट के लिए। तो red laterite soil in Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Kerala are more suitable for cashew nut, सही है। They are generally rich in humus, गलत है, क्योंकि ह्यूमस में सारी पुअर होती है। ह्यूमस क्या होता है? ह्यूमस होता है ऑर्गेनिक मैटर, जिस भी सॉइल में होता है वो बहुत ही प्रोडक्टिव सॉइल बन जाती है। ऑर्गेनिक मैटर हमारी इंडियन सॉइल में नहीं है। ह्यूमस के रिगार्डिंग पता नहीं मैंने आपको बताया कि नहीं, लेकिन एक चीज़ आपको ये पता होना चाहिए कि ये एक आपका एक तरह का एमॉर्फस सॉलिड सब्सटेंस होता है। नोट दिस वर्ड, इस पे क्वेश्चन आ चुका है सीजीएल 2022 में। एमॉर्फस सॉलिड सब्सटेंस होता है। जब कोई चीज़ डिके हो रही होती है तो उसमें ह्यूमस बनता है, वो ह्यूमस सॉलिड सब्सटेंस होता है एमॉर्फस, जिस जो कि मैंने आपको बताया था आइसोट्रोपिक इन नेचर होता है। ये आपकी टी एंड कॉफ़ी के लिए यूजफुल है, ठीक है। The laterite soil develop in areas with high temperature and heavy rainfall, तो ये भी आपका सही होगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
Which among the following articles of the Indian Constitution deals with the right to equality of opportunity in the matters of public employment? भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद सार्वजनिक रोजगार के मामले में अवसर की समानता के अधिकार से संबंधित है? सत्रह, अठारह, पंद्रह या फिर सोलह। हमारे सिक्स फंडामेंटल राइट्स हैं, उसमें से जो पहला फंडामेंटल राइट है वो क्या बोलता है? वो बोलता है राइट टू इक्वालिटी, यानी कि समानता का अधिकार। इसमें टोटल कितने राइट्स दिए हुए हैं? अभी कमेंट में लिखें कितने राइट्स दिए हुए हैं। ऑप्शन है तीन, चार, पाँच, छः, कितने राइट हैं बताइए। तो इसमें आपके पाँच राइट हैं, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, ये पाँच आपके राइट दिए हुए हैं राइट टू इक्वालिटी में। चौदह बोलता है right to equal, right to equality before law and equal protection of law, यही बताया था ना, दो चीज़ें हैं, इक्वालिटी बिफोर लॉ, यहाँ पे यहीं पे लिख लेते हैं कि चौदह इक्वालिटी बिफोर लॉ, मैंने दो कंपोनेंट आपको बताए थे इसके, और दूसरा होता है equality equal protection of laws, equal protection of laws. ये जो होता है हमारा नेगेटिव कॉनोटेशन है, ये positive connotation. Equality before law यानी कि कोई भी कानून से बड़ा नहीं है, कानून के सामने सब समान है, ठीक है, तो कोई ऊपर नहीं, किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, मतलब नेगेटिव। ये हमने लिया है यूके से, ये हमने लिया है यूएसए से कॉन्सेप्ट, ठीक। पंद्रह किसकी बात करता है? पंद्रह बात करता है आपकी कि प्रोहिबिशन या फिर ये राइट अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन है, डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जा सकता है, ठीक है, नो डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव नहीं किया जा सकता है, ओनली डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है, only on the ground of, only on the ground of religion, race, caste, sex and place of birth, only on the ground of, सिर्फ इन ग्राउंड में डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता, बाकी में हो सकता है। पंद्रह ये बोलता है। और पंद्रह में ये है कि किसी को बाथिंग घाट हो गया, ठीक है, वेल्स हो गए, ट्यूब वेल्स, ठीक है, वेल्स हो गए, पब्लिक प्लेसेस हो गई, रेस्टोरेंट हो गए, सिनेमा हॉल हो गए, इनको यूज़ करने से मना नहीं किया जा सकता। सीजीएल अभी दो, 2023 वाले में क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर आपके बगल में आपकी मेड बैठी है और आपका ईगो हर्ट हो गया कि आपके बगल में आपकी मेड बैठ के सिनेमा हॉल में पिक्चर देख रही है, आपने उनसे बोला निकलो यहाँ से, तो उसके पास कौन सा फंडामेंटल राइट है जिसके अगेंस्ट वो, जिसके तहत आपके खिलाफ कोर्ट जाके रिट इशू करवा सकती है वो, ठीक है, तो आर्टिकल 15 उसको पावर देता है। और रिट कौन से आर्टिकल से इशू होती है? रिट होती है आपके आर्टिकल 32 जो कि एक फंडामेंटल राइट है, और आर्टिकल 226 जो कि एक फंडामेंटल राइट नहीं है। Supreme court, high court, high court की जुरिस्डिक्शन वाइडर होती है क्योंकि वो लीगल राइट्स को एनफोर्स करने के लिए भी रिट को इशू कर सकता है, ठीक। रिट्स पांच तरह की होती हैं, जब रिट का कोई क्वेश्चन आएगा तो वहाँ देखेंगे। 16 अगर बात करें तो ये बात करता है पब्लिक एम्प्लॉयमेंट जो यहाँ पे लिखा हुआ है। 17 की अगर बात करें तो अस्पृश्यता का उन्मूलन, that is abolition of untouchability की बात करता है। 18 बात करता है अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स, कि टाइटल्स हमारा जो स्टेट है वो किसी को टाइटल नहीं दे सकता, महाराजा या फिर इस तरह का। अगर कोई टाइटल फॉरेन कंट्री से अडॉप्ट भी नहीं कर सकता है, कोई फॉरेनर इंडिया में रह रहा है और उसको अडॉप्ट करना है तो प्रेसिडेंट की उसको पहले प्रायर रिकमेंडेशन लेनी पड़ेगी, तभी वो ये काम कर सकता है। 16 से अगर हम बात करें तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पे पब्लिक एम्प्लॉयमेंट और रिजर्वेशन की भी बात कही गई है। तो इससे आपको second backward backward class commission याद आना चाहिए, सेकंड बैकवर्ड कमीशन, जिसको हम क्या बोलते हैं, मंडल कमीशन, ठीक है, बिकॉज उनकी चेयरमैनशिप पे बना था और इसी ने सबसे पहले बोला था कि ओबीसीज को रिजर्वेशन मिलना चाहिए 27% रिजर्वेशन। इसी से एक केस रिलेटेड है सुप्रीम कोर्ट का, जिसको हम बोलते हैं 1993 का केस, इंदिरा साहनी केस, ठीक है, इंदिरा साहनी केस इसको बोलते हैं, जो कि आपका इसी से मंडल कमीशन से रिलेटेड है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, seventh, which among the following is Asia's largest fresh water oxbow lake. निम्नलिखित में से कौन एशिया की आ, सबसे बड़ी मीठे पानी की ऑक्सबो झील है? वुलर, कन्वर ताल, भोजताल या फिर नक्की, कौन सा है आपका? तो ऑक्सबो लेक की बात हो रही है। ऑक्सबो लेक हमने पढ़ रखा है, हमने ये पढ़ा था कि जब जो ज़्यादातर जो हमारी हिमालयन रिवर्स हैं वो ऊपर से आती हैं, अपने अपर कोर्स से आती हैं, तो ये मिडिल कोर्स, ये अपर कोर्स, मिडिल कोर्स और ये लोअर कोर्स। तो अपर कोर्स में हमने जल्दी से रिवाइज करें चीज़ों को जो हमने पढ़ रखी हैं पीछे, ठीक है। तो मैं सबको यही एडवाइस करूँगा कि देखो, मैंने आपको ये मैंडेटरी नहीं बोला कि आप पार्ट वन वाले पी वाई क्यू सेशन करो तब ये करो ना, तभी तो पार्ट टू स्टार्ट किया मैंने, ताकि अगर कोई पार्ट वन नहीं किया तो वो एकदम बिगनिंग से दे सकता है। लेकिन मैं हाईली एडवाइस करूँगा अगर आप एकदम से फर्स्ट लेक्चर में यहाँ पे आ गए हो तो नहीं, आपको जाना है फर्स्ट लेक्चर में, वो सारे देख के आना है। बिकॉज अब जैसे मैंने सॉयल वाला लिखा, ठीक है, सारे आपको पी वाई क्यू और सारे नेटो देख के आना है, तो मैंने सॉइल का यहाँ पे तुरंत तुरंत कर दिया, इसलिए कर दिया बिकॉज हम पहले करवा चुका हूँ, इस वजह से मैंने आराम आराम से नहीं करवाया। ये मैंने फंडामेंटल राइट वाला करवा दिया तेजी तेजी से बिकॉज ये हम लोग पहले कर चुके हैं, बट फिर भी रिवीजन के पर्पज़ से हम लोग सारी चीज़ें रिवाइज करते हैं इंटरलिंक करके। तो यहाँ पे हम, क्योंकि हमें बार बार चीज़ों को रिवाइज करना है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें अगर हम बार बार रिवाइज नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे। ये आपका अपर कोर्स, ये है मिडिल कोर्स और ये है लोअर कोर्स। तो अपर कोर्स में आपको रिवर क्या करती है, इरोजन करती है, अपरदन करती है, जिसमें कि हमें देखने को मिलते हैं जैसे valleys, gorges, canyons, V shaped valleys हो गए आपके, रिवर टेरेसेस हो गए, वाटरफॉल हो गए, रैपिड्स हो गए, पॉट होल्स हो गए, प्लंजे पूल्स हो गए, ये सब हमें अपर कोर्स में देखने को मिलते हैं। मिडिल कोर्स में अगर हम बात करें, रिवर जब नीचे आती है ना तो मियांडर करने लगती है, क्योंकि यहाँ पे तो ग्रेविटी मिल रही थी, तेज़ी से बहा गई, लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा सा लोड बढ़ गया तो मटक मटक के मटक मटक के जो रिवर चलती है ये इसी की वजह से चलती है। और अगर कभी ये क्वेश्चन पूछ ले कि मियांडरिंग में क्या कोरियोलिस फोर्स का रोल होता है, बिल्कुल होता है, ध्यान रखना इस चीज़ का भी, थोड़ा रोल होता है। कोरियोलिस फोर्स क्या होता है, वो फोर्स जो अर्थ के रोटेशन की वजह से जनरेट होता है, घूर्णन की वजह से, जो चीज़ों को उत्तरी गोलार्ध में राइट की ओर मोड़ता है और दक्षिणी गोलार्ध में सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट की ओर मोड़ता है। फिर आगे यहीं पे या फिर थोड़ा सा आगे जाके लोअर कोर्स में, मिडिल कोर्स और लोअर कोर्स में आपको ऑक्सबो लेक देखने को मिलते हैं। ये मैंने दिखाया था कैसे ऑक्सबो लेक बनता है, जैसे रिवर मेंडर कर रही है, जब बहुत ज़्यादा मेंडर करेगी तो ये चीज़ कट हो जाएगा। अब आप मुझे बताइए नक्की कहाँ पे है? नक्की राजस्थान में। राजस्थान में हमारी हिमालयन रिवर्स आपको कोई देखने को मिलेगी नहीं।
तो इसको आप एलिमिनेट कर सकते हैं। भोजताल की अगर बात करें, भोजताल आपका मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश का जो मालवा रीजन है ना, वहाँ पे इसको बनवाया था परमार जो डायनेस्टी के सबसे बड़े किंग थे राजा भोज, उन्होंने बनवाया था और उन्हीं के नाम पे इसका नाम पड़ा भोजताल। ये इतना बड़ा है कि 40% जो पानी की डिमांड है ना, फ्रेश वाटर जो लोग पीते हैं पूरे भोपाल का, वो ये मीट करता है भोजताल। अब मध्य प्रदेश में भी अगर हम देखें तो हिमालयन रिवर्स कहाँ है, हैं क्या? नहीं है, तो इसको भी आप एलिमिनेट कर सकते हैं। बिकॉज हिमालयन रिवर्स में हमें ऐसा देखने को मिलता है, बिकॉज ज़्यादातर जो पेनिनसुलर इंडिया की रिवर्स होती हैं उनका रास्ता छोटा होता है या तो फिर रिफ्ट वैली में भ्रंश घाटी में बह रही होती हैं, तो कहाँ ही मेंडर करेंगी, संकीर्ण रास्ता है, वहीं पे बेचारियों को चलना है। अब कंवरताल कहाँ है? बिहार में। वूलर कहाँ है? जम्मू कश्मीर में आपका। अब जो वूलर है वो एशिया में लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, बट वो एक ऑक्सबो लेक नहीं है। ऑक्सबो है कंवरताल जो कि कहाँ पे है? बिहार में। ठीक है, आपका एक डल लेक भी जो आपका जम्मू कश्मीर में। आई होप इतनी चीज़ आपको क्लियर होगी। कुछ और लेक्स देख लेते हैं हम लोग जल्दी से, जैसे कि हम लोगों ने लोकटक लेक पढ़ा जो कि फ्लोटिंग लेक है और यहीं पे आपका फ्लोटिंग नेशनल पार्क आपको देखने को मिलेगा। हमने आपका लोनार लेक आपका देखा, ये कहाँ पे जल्दी से बताइए, दोनों के नाम एल से स्टार्ट हो रहे हैं। लोकटक की अगर बात करें मणिपुर में है, ठीक है, और मणिपुर वही मणिपुर जहाँ पे कुकी मेटी का बीच में अभी वो सब रिवोल्ट वगैरह हो रहा है, वही मणिपुर जहाँ पे अभी आर्टिकल नंबर 355 को इन्वोक किया गया था। तो यहाँ पे मणिपुर में आप ये याद रखना है कि अच्छा ये बताइए मणिपुर क्या सिक्स्थ शेड्यूल में आता है कि नहीं आता है? और यहीं पे आपको देखने को मिलेगा क्या, केबुल लेमजाओ नेशनल पार्क। इसी केबुल लेमजाओ नेशनल पार्क में आपको देखने को मिलेगा संगाई डियर जो यहाँ का स्टेट एनिमल है। लोनार की अगर बात करें तो ये क्रेटर लेक है महाराष्ट्र में। क्रेटर लेक है मतलब ये कोई आया था क्रेटर मतलब एस्टेरॉयड और उसने हिट किया, इंपैक्ट किया, गड्ढा हो गया, वहाँ पे ये लेक बन गया। तो it is a type of crater lake. जिस तरह हमारा कंवरताल ऑक्सबो लेक है, ये ले, ये क्रेटर लेक है। ठीक है, मणिपुर बिल्कुल आता, मणिपुर हमारा बिल्कुल नहीं आता है सिक्स शेड्यूल में। हमने देखा था सिक्स शेड्यूल में क्या चार, चार स्टेट आते हैं। एटीएम मनी, इस एटीएम में मनी नहीं थी, मणिपुर नहीं है। असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम। मिजोरम को हम किस नाम से जानते हैं? मोलासिस बेसिन। मतलब एकदम चलता रहना चाहिए दिमाग, शांति से ना बैठना चाहिए। जब तक मेरा लेक्चर देख रहे हो, अब मैं तो अपना दिमाग चला के जितना चीज़ें बता सकता हूँ बता रहा हूँ, तुम भी अपना दिमाग पैरेलली चलाते रहो कि मैंने क्या कोरियोलिस से और बताया था। कोरियोलिस से तुम्हें याद आना चाहिए कि हाँ सर ने बताया था कि जो हमारे ओशन करंट है वो भी मूव करते हैं, कोरियोलिस की वजह से ही हमारी जो साउथ जो ट्रेड विंड है वो भी घूमती हैं। तो इस तरह कोरियोलिस फोर्स ही आपका रिस्पॉन्सिबल होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन में जो घूमता है, घर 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 करके घूमता है साइक्लोन, वो कोरियोलिस फोर्स की वजह से घूमता है। तो ये चीज़ें अपने आप चलती रहनी चाहिए। ठीक, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Flute instruments come under which type of instrument category? बांसुरी वाद्य यंत्र किस प्रकार के वाद्य यंत्र श्रेणी में आते हैं? वाद्य यंत्र हमारे डिफरेंट टाइप के होते हैं, घनवाद्य, सुशिरवाद्य, अवनद्ध वाद्य और तंतुवाद्य, फिर तंतुवाद्य भी इनको बोलते हैं। तंतु बोलते हैं टन टना टन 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 टारा, यानी कि ये स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट है। ठीक है, जैसे कि आपका गिटार वगैरह हो गया। ठीक है, आपका तंतु में ही आपका सरोद भी आ जाता है, जिसमें भी स्ट्रिंग आपको देखने को मिलेंगी वो तंतु वाद्य यंत्र होगा। सुशिर हॉलो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। एयरोफोन है, आप हवा डालेंगे और उससे हवा से आप क्या बनाएंगे, साउंड प्रोड्यूस करेंगे, दैट इज कॉल्ड सुशिर वाद्य। इसमें से आप क्या बोल सकते हैं, फ्लूट।
सहनाई, ठीक है, कौन बजाता था सहनाई बताइए। और फ्लूट के लिए कौन बहुत फेमस है? हमारे दो लोग हैं, मतलब बहुत फेमस है। घन की अगर बात करें तो सॉलिड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे आपका ईडियोफोन हो गया। घन में जैसे कि आपका हो गया, हो जाएगा घाटम, ठीक है, कानपुर वाले जानते होंगे कि एक जगह है घाटमपुर, है ना, तो घाटम। अवनद्धा कवर्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है। कवर्ड मतलब जैसे तबला वगैरह हो गया तो उसमें नहीं खाल बोलते हैं कि खाल कवर्ड रहती है, चमड़े वगैरह वो होता है, ठीक है। तो ये जो कवर्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे तबला हो गया आपका, ढोलक हो गई, है ना, ढोलक गाँव में बड़ी बजती है, मृदंगम, ये सारे आपके आते हैं किसमें, अवनद्ध वाद्य में। और अगर बात करें यहाँ पे, चलिए एक घाटम के भी बड़े फेमस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, अभी इन पर रिपीटेडली क्वेश्चन आ रहे हैं रिसेंट के एग्जाम में। तो सहनाई आप जानते हैं हमारे कौन है, हमारे उस्ताद बिस्मिल्लाह खां हैं। वो उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जिनको कि पद्म विभूषण, पद्म भूषण और भारत रत्न सब कुछ मिल चुका है। और जब हमारा इंडिपेंडेंस डे था, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां, ठीक है, जब हम आज़ाद हुए थे तब इन्होंने रेड फोर्ट में जाके सहनाई भी बजाई थी। और कभी ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है कि किसने सहनाई को एक तरह से घरों से निकाल के एकदम इंटरनेशनल अरीना पे ले गए, तो यही थे हमारे उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। फ्लूट से आपके आना चाहिए कौन, हरिप्रसाद चौरसिया, ठीक है, हरिप्रसाद चौरसिया। और अगर बात करें घाटम से, तो घाटम से क्या नाम याद रखिएगा, टी एच विनायकरम, ठीक है, टी एच विनायकरम। आंसर क्या होगा यहाँ पे, फ्लूट, ठीक है। सुशिर, सुशिर मतलब सांस डाल रहे हैं, सुशिर और सांस, सांस मतलब जो हॉलो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होगा। तंतुवाद्य जिसमें कि आप टन टना टन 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 टारा कर रहे हैं, कैसे, स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट है। घन मतलब, घन का मतलब क्या होता है, सॉलिड, बहुत घनी चीज़ को कैसी होती है, सॉलिड होती है, ठीक है। और अवनद्ध क्या है, जो कवर्ड है आपका म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, तबला, ढोलक, मृदंगम। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, Surat is also known as dash of India. Surat को हम और किस नाम से जानते हैं, diamond city, blue city, pink city या फिर सिटी ऑफ लेक्स। तो सिटी ऑफ लेक्स अगर बात करें तो भोपाल जैसे आपका भोजताल हो गया है ना। पिंक सिटी आप जानते हैं जयपुर। बाकी आप देख लेते हैं, बाकी तो आप जानते हैं डायमंड सिटी है ना, हमारे सूरत के काफ़ी जो मतलब, और हाँ डायमंड मतलब ये तो सूरत में क्या होता है, बहुत फिनिश्ड डायमंड आपको मिलता है, बट डायमंड की जो माइंस वगैरह है, फिर जो ज़्यादा डायमंड हमें देखने को मिलता है वो पन्ना मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है। फिर उस पर काम किया जाता है, कारीगरी और ट्रेडिंग वगैरह सूरत में होती है डायमंड्स की ज़्यादा, लेकिन मिलता पन्ना एमपी में है। अब बाकी हम जल्दी से देख लेते हैं, जैसे कि मैनचेस्टर, मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ, बताइएगा मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं। फिर आप बताएंगे वेनिस ऑफ ईस्ट किस सिटी को बोलते हैं। सारे मैं आपको यहाँ पे लिखवा देता हूँ, जल्दी जल्दी आप बताइएगा, ठीक है, रिकॉल करिएगा कि आपको आता है कि नहीं आता, जो नहीं आता है फिर उस पर आप एक्स्ट्रा फोकस डालेंगे। सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं, सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया ये किस सिटी को, मतलब सॉरी इंडियन सिटी की है, कोई और इधर उधर की नहीं है। और मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया किसको बोलते हैं, मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया किसको बोलते हैं। और Coal capital, coal capital of India किसको बोलते हैं? City of pearls, city of pearls या फिर सिटी ऑफ इसको निज़ाम्स के नाम से भी जाना जाता है। स्टील सिटी के नाम से किसको जाना जाता है? Steel city. Queen of Arabian Sea, queen of Arabian Sea के नाम से कौन जाता जाना जाता है? और इसी को ही, चलो अभी मैं बताऊंगा आपको, खैर क्वीन ऑफ अरेबियन सी हो गया, और city of joy, city of joy हो गया आपका। चलिए तो अब आंसर देख लेते हैं। पहले मैनचेस्टर ऑफ इंडिया सभी जानते हैं क्या, अहमदाबाद, पहले कानपुर के पास टाइटल था बट अभी अहमदाबाद के पास। वेनिस ऑफ ईस्ट अगर हम बात करूं, अल्लापूजा डिस्ट्रिक्ट है, अल्लापूजा कहाँ पे? केरल में है ये, केरल के ही आपकी क्वीन ऑफ अरेबियन सी है कोची, जहाँ पे इनका हाई कोर्ट भी है। कौन सा यूटी है जो केरल के हाई कोर्ट के साथ अपना हाई कोर्ट शेयर करता है? और कौन सा हमारा अमेंडमेंट था जिसने कि ये पावर दी थी आ, कि भाई मल्टीपल स्टेट्स के common high multiple states of UTs के कॉमन हाई कोर्ट हो सकते हैं, और हाई कोर्ट किसी स्टेट के हाई कोर्ट का जुरिस्डिक्शन एक यूटी के लिए देना वो एक पार्लियामेंट कर सकता है। पार्लियामेंट क्या कर सकता है? किसी यूटी को किसी हाई कोर्ट के अंदर ला सकता है। सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया की अगर बात करें सभी जानते हैं Bengaluru. Manchester of South India किसको बोलते हैं? ये बोलते हैं कोयम्बटूर को, जो कि तमिलनाडु में है। कोल कैपिटल अगर बात करें तो ये जानी जाती है आपकी धनबाद, ठीक है, धनबाद झारखंड में है। सिटी ऑफ पर्ल्स की अगर बात करें ये है आपकी हैदराबाद, जो कि आपका मूसी नदी के तट पे है। मूसी किसकी ट्रिब्यूटरी है? स्टील सिटी की अगर बात करें जमशेदपुर, ठीक है, जमशेदपुर। और सिटी ऑफ जॉय की अगर बात करें that will be your Kolkata, ठीक। और इसको हम gateway of gateway of Kerala के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, गेटवे ऑफ केरल के नाम से। और कुछ मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था आई थिंक, चलो कोई नहीं। और हैदराबाद, हाँ, तो मूसी नदी के तट पे जो कि आपकी कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है। कुछ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे जो मुझे याद आ रहा है, एक सिटी आपकी सिटी ऑफ ब्लड के नाम से जानी जाती है, city of blood. Oxford of East, Oxford of East. आखिरी बार एक और चलो लिख देते हैं आपके लिए, जो जो अभी सीजीएल तेईस में क्वेश्चन पूछा गया था इस पर, queen of hill stations, queen of hill stations, इस पर 2023 में क्वेश्चन पूछा गया। और ये है आपका ऊटी, तमिलनाडु में है, ठीक है, Ooty in Tamil Nadu. Oxford city, Oxford of East की अगर बात करें दैट इज योर पुणे. और सिटी ऑफ ब्लड बोलते हैं तेजपुर। होमवर्क आपका ये आपको बताना है तेजपुर जो है वो किस स्टेट ऑफ इंडिया में, नॉर्थ ईस्ट इंडिया का एक स्टेट है, सिटी ऑफ ब्लड। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, when was the Champaran agrarian act passed? Champaran कृषि अधिनियम कब पारित किया गया? 1920, 22, 18 फिर 24। चंपारण से आपको कितनी चीज़ पता है? ये तो सबको पता है कि 1917 में गांधी जी ने यहाँ पे सत्याग्रह किया था, और गांधी जी को यहाँ पे किसने इनवाइट किया था? इनवाइटेड बाय राजकुमार शुक्ला जी।
राजकुमार शुक्ला जी ने इनवाइट किया था इनको। किस लिए इनवाइट किया था? ताकि तिनकठिया सिस्टम के अगेंस्ट प्रोटेस्ट हो सके। तिनकठिया सिस्टम क्या था? जहाँ पे पेजेंट्स या फिर फार्मर्स को फोर्स किया जा रहा था कि three by twenty part of land में आप उगाएं क्या, आप उगाएं नील की खेती करें इंडिगो। इंडिगो से हमें याद आता है क्या? इंडिगो रिवोल्ट। इंडिगो रिवोल्ट कब हुआ था? 1859, अठारह सौ उनसठ में हुआ था। क्यों हुआ था? क्योंकि जर्मन सिंथेटिक डाई ने रिप्लेस कर दिया था जो इंडिया की डाई थी, जिसको ब्रिटेन वहाँ पे भेजता था, इसलिए उनको फोर्स किया जा रहा था। नील दर्पण एक प्ले था, नील दर्पण, नील दर्पण जो कि दीन बंधु मित्रा द्वारा लिखा गया था, जिसकी सेंट्रल थीम इंडिगो रिवोल्ट थी, दीन बंधु मित्रा, ठीक है। और एक चलिए आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, मैंने आपको ये बताया था हरीश चंद्र मुखर्जी थे, उन्होंने भी एक आ, लिखा था आपका लेख, वो आपका इसी पे बेस था। जरा बताइए हरीश चंद्र मुखर्जी कौन सा था? तो आंसर, इतनी चीज़ें हमें चंपारण के बारे में पता है, तो अब थोड़ा सा गेस कर सकते हैं कि भाई चंपारण में यहाँ पे विद्रोह किया गांधी जी ने, गांधी जी का विद्रोह एक तरह से जो सत्याग्रह है वो सक्सेसफुल रहा, इस वजह से चंपारण एग्रेरियन एक्ट पास हो गया अगले साल यानी कि 1918 में। ये गांधी जी का एक पहला सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, याद रखिएगा। सी से चंपारण, सी से सिविल डिसोबीडियंस। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा आपके लिए कि भाई सिविल डिसोबीडियंस सर 1930 में हुआ था। सिविल डिसोबीडियंस एक तरह का मूवमेंट होता है, जैसे नॉन कॉपरेशन, जैसे हम ब्रिटिशर्स के साथ कॉपरेट नहीं करेंगे, non cooperation movement. Civil disobedience एक टाइप का मूवमेंट होता है जो कि इसकी एक तरह से ग्लिम्स हमें देखने को मिलती है चंपारण में। चंपारण के बाद हुआ था आपका अहमदाबाद और खेड़ा, ठीक है। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक हुई थी और खेड़ा सत्याग्रह हुआ था, दोनों ही कहाँ कब हुए थे? 1918 में हुए थे। और, और क्या, और क्या, बस ठीक है, अहमदाबाद और खेड़ा दोनों 1918 में हुए थे। In which of the which of the following statements is correct regarding the direct taxes? तो जो आपके प्रत्यक्ष कर हैं उनके संबंध में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है आपके levied on taxable income earned by individuals and corporate entities, gift tax is a type of direct tax. तो अब यहाँ पे देख लेते हैं टाइप ऑफ टैक्सेस कितने होते हैं आपके। तो टैक्स आपके मेनली दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं आपके डायरेक्ट टैक्स जिनको हम बोलते हैं प्रत्यक्ष कर, और दूसरे होते हैं इनडायरेक्ट टैक्स यानी कि इनको बोलते हैं अप्रत्यक्ष कर। डायरेक्ट इसमें क्या होता है, डायरेक्ट अब इसमें क्या फीचर्स होते हैं वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। डायरेक्ट में ये होता है कि impose directly on the tax payers, imposed directly on tax payers. Directly impose हो रहा है तो मतलब डायरेक्टली आपको गवर्नमेंट को पैसा देना होगा, यानी कि tax is paid directly to the government. जो नोट्स में लिख रहे हैं इस चीज़ को भी नोट करेंगे, tax paid directly to the government, directly आपको टैक्स देना होता है और आप इसको पास ऑन नहीं कर सकते हैं किसी दूसरे पे। CBDT central board of direct taxes इसके लिए रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी होती है, टैक्स को कलेक्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी होती है जो इस टैक्स को कलेक्ट करती है। ये एक तरह का वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे लिख रहा हूँ, is it is a progressive tax. जो लोग टैक्स भरते हैं वो ये जानते हैं प्रोग्रेसिव टैक्स। अब आप लोग तो अभी स्टूडेंट हैं, जब आप आगे से नौकरी लग जाएगी तब आपको पता चलेगा प्रोग्रेसिव टैक्स क्या होता है। इसमें यह होता है कि जितनी आपकी वेल्थ बढ़ेगी उतना ही टैक्स का रेट भी बढ़ता जाएगा। जैसे कि अगर मान लेते हैं आप ब्रैकेट में हैं 5 लाख से 10 लाख वाले ब्रैकेट में मान लेते हैं आप, तो आपके कुछ सर्टेन परसेंटेज पड़ेगा। अगर आप 10 से 15 में जाएंगे, 10 से 15 लाख, तो उससे ज़्यादा टैक्स पड़ेगा, फिर उससे ज़्यादा टैक्स पड़ेगा। इस तरह से इसको बोलते हैं प्रोग्रेसिव टैक्स होता है। ये जितनी ज़्यादा इनकम उतना ज़्यादा टैक्स आपको भरना पड़ेगा। इसके अगर एग्जाम्पल्स की बात करें तो इसके एग्जाम्पल्स में आते हैं आपके income tax, wealth tax, corporate tax जो बिजनेसेस को भरना पड़ता है, तो बिजनेस पास ऑन नहीं कर सकते हैं, डायरेक्टली भरना पड़ेगा, कॉर्पोरेट टैक्स होते हैं। कैपिटल गेन्स टैक्स होते हैं, जैसे कि अगर आप प्रॉपर्टी आप सेल कर रहे हैं तो उसमें ये वो आपका एक कैपिटल है, कैपिटल गेन्स टैक्स उसमें लगता है। आप कोई अपने शेयर बेच रहे हैं तो उसमें कैपिटल गेन्स टैक्स लगता है। प्रॉपर्टी टैक्स हो गया आपका, ठीक है। आपका गिफ्ट टैक्स भी इसी में आ जाता है कि आप किसी को गिफ्ट दे रहे हैं, और गिफ्ट टैक्स भी बड़ा भारी भरकम होता है क्योंकि लोग ऐसे तो गिफ्ट देते नहीं हैं, गिफ्ट लोग अपना टैक्स बचाने के लिए कभी-कभी ऐसे देते हैं, तो इसलिए बहुत उसमें टैक्स पड़ता है, ठीक है। इनडायरेक्ट टैक्स में वही सेम उल-, उल्टी चीज़ें हो जाएंगी कि यहाँ पे एंड यूज़र टेप, अ, टैक्स पे करता है, एंड यूज़र जो होता है वो टैक्स पे करता है, और ये एक तरह का रिग्रेसिव टैक्स होता है। और ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा आपका जीएसटी। पहले तो बहुत सारे थे जैसे वैट हो गया, ये वो, लेकिन अभी आप जानते हैं, सा-, जानते हैं सारे हमारे, हमने सबको मर्ज कर दिया है एक कॉमन टैक्स में, जिसको हम बोलते हैं फर्स्ट फ्रॉम फर्स्ट जुलाई 2017, 2017 से गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। इससे आपको याद आना चाहिए वन जीरो फर्स्ट अमेंडमेंट। इससे याद आना चाहिए कि असम पहला था जिसने इस बिल को रेटिफाई किया था, और ये आपका आर्टिकल ऐड किया था 279 ए, जो बात करता है जीएसटी काउंसिल की, जिसका चेयरमैन कौन होता है, फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया होता है। 280 वाला आर्टिकल किसकी बात करता है अनुच्छेद, ये आप बताएंगे। तो आंसर क्या होगा, levied on tax payable, uh, earned by the, uh, individuals और corporate entities, gift tax is a type of direct tax. दोनों आपके सही होंगे, option number third, both 1 and 2। और 280 बात करता है फाइनेंस कमीशन ऑफ इंडिया, उससे आपको याद आना चाहिए कि फाइनेंस कमीशन का जो चेयरमैन होता है वो he should be a person having knowledge in public affairs. उसमें 4 अदर मेंबर्स होते हैं, सभी एलिजिबल होते हैं रीअपॉइंटमेंट के लिए। अपॉइंटमेंट उनके प्रेसिडेंट करता है, 5 साल के लिए करता है। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन एन के सिंह थे, पहले के के सी नियोगी थे, अभी तक सिक्सटीन्थ वाला बना नहीं है। पुहर और Kaveripattinam was the port of which of the following dynasties. Puhar या कावेरीपट्टनम निम्नलिखित में से किस राजवंश का बंदरगाह था? चेरा, चोला, पांड्या या फिर वकटका। चेरा, चोला, पांड्या तीनों मिल के क्या बनाते हैं? संगम एज बनाते हैं। ये संगम एज ये है आपके यहाँ पे नहीं लगा है क्या? चलो कोई नहीं, तो मैं यहाँ पे डायग्राम बनाता हूँ। ये होती है, ये ऐसे आपका साउथ इंडिया है, यहाँ पे आपके रूल किए मोस्टली चेराज ने, ठीक है। यहाँ पे रूल किया आपके चोलाज ने, ठीक है। ये जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, एक सेकेंड, यहाँ पे आपका रूल किया चोलाज ने इतने में, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, ये हैं आपके चेरा, ये हैं आपके चोला और ये हैं आपके पांड्या, यहाँ पे रूल किया। अब क्या कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो थोड़ी सी देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले हम बताता हूँ चेरा के रिगार्डिंग। चेरा की कैपिटल क्या थी? कैपिटल इनकी थी वज्जी, ठीक है, या फिर वंजी, वंजी आप लिख लो, नॉट वज्जी, वज्जी नहीं वंजी लिखो, ठीक है, वंजी कैपिटल थी। चेरा में आपको ये पता होना चाहिए इसके कुछ पोर्ट थे, आप देख सकते हैं तीनों आपकी कोस्टल में ही थी, तो मुजरी और टोंडी, ठीक है, मुजरी और टोंडी, कहीं कहीं जेड भी लिखा होगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपके पोर्ट थे। कैपिटल मैंने आपको बता दी। इसके सिंबल की अगर बात करें वॉज बो एंड एरो, तीर कमान, ठीक है, तीर कमान इसका सिंबल था। चोलाज में अगर बात करें, चेरा चोला, चोला में कैपिटल की अगर बात करें तो कैपिटल इसकी थी आपकी तंजावुर, ठीक है, तंजावुर या फिर तंजौर भी लिखते हैं इसको, तंजावुर या फिर तंजौर, उरायूर और गंगई कोंडा चोलापुरम, ठीक है, गंगई कोंडा चोलापुरम। और ये हम लोगों ने पढ़ रखा है कि जो गंगई कोंडा चोलापुरम है, इस सिटी को किसने स्टैब्लिश किया था? राजेंद्र चोला वन, जो कि मोस्ट पावरफुल रूलर थे चोला एम्पायर के। चोला एम्पायर को सेटअप किसने किया था? विजयलया ने किया था, कावेरी डेल्टा पे किया था, ठीक है। और ये हमने याद किया था कि गंगा का पानी लेके आए थे बंगाल में, नॉर्थ इंडिया में एक्सपीडिशन किया था तो वहाँ जीते थे, और यहीं पे फिर उन्होंने बृहदेश्वर टेम्पल भी बनवाया था। बृहदेश्वर टेम्पल एक और राजा राजा वन ने बनवाया था, जिसको कि हम राज राजेश्वर टेम्पल के नाम से भी जानते हैं। चोलास की अगर हम बात करें तो इनकी, इनका जो सिंबल था दैट वॉज टाइगर, ठीक है, इनका सिंबल था टाइगर। और, और क्या, हाँ, इनके पोर्ट सिटी की अगर हम बात करें दैट वाज पूहर या फिर पूम पूहर के नाम से भी इसको जाना जाता है। And the last was Pandya. इनकी कैपिटल की अगर बात करें तो वॉज मदुरई, जो कि टेम्पल्स के लिए काफ़ी फेमस है। और अगर हम बात करें पांड्या के जो <clears throat> पोर्ट की अगर बात करें तो इनका एक पोर्ट था दैट वाज कोरकई। संगम से हमें और क्या याद आना चाहिए? संगम से हमें याद आना चाहिए कि तीनों संगम हुए थे, उनको हम कलेक्टिवली बोलते हैं मुच्छ संगम। और सेकंड संगम में एक तमिल टेक्स्ट कंपाइल हुआ था जिसको हम बोलते हैं तोलका पीएम, ठीक है। ये क्या है आपका, एक तमिल टेक्स्ट है जो सेकंड संगम में कंपोज हुआ था। ये है जो तीन संगम हुई थी उनको कलेक्टिवली बोलते हैं मुच्छ संगम। पूछ रहा है पूहर या फिर कावेरी पट्टम, तो अभी पूहर भी बता दिया और ये भी बता दिया कावेरी डेल्टा पे विजयलया जो फाउंडर थे उन्होंने इसको विजय चोला एम्पायर को सेटअप किया। ऑप्शन नंबर सेकंड चोला। हमने इनका टेम्पल आर्किटेक्चर पढ़ रखा है जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में इंक्लूडेड है, बृहदेश्वर टेम्पल एट तंजौर जिसको राजराजेश्वर टेम्पल बोलते हैं, राजा राजा वन ने बनवाया था। बृहदेश्वर टेम्पल एट गंगई कोंडा चोलापुरम जिसको बनाया था राजेंद्र चोला वन ने, और ऐरावतेश्वर टेम्पल जिसको राजा राजा टू ने बनवाया था।
ये लॉस्ट वैक्स टेक्निक से अपने स्टैचू बनाते थे, लॉस्ट वैक्स टेक्निक, ठीक है। और बाकी तो और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे ये लैंड डोनेशन करते थे, वो, वो सारी चीज़ें हम किसी और क्वेश्चन में देख लेंगे, ठीक है। अभी के लिए इतनी चीज़ें। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following pair of player and sports is correct, इनमें से कौन सा सही है? बजरंग पूनिया बॉक्सिंग, यश धुल क्रिकेट। आसान सा क्वेश्चन है। बजरंग पुनिया आप जानते हैं ये आपके रेसलिंग से रिलेटेड है, ठीक है। इन्होंने ओलंपिक्स में, टोक्यो ओलंपिक्स में आपका ब्रॉन्ज मेडल भी इंडिया के लिए लेके आए थे, रवि दहिया लेके आए थे सिल्वर, और ये लेके आए थे आपका ब्रॉन्ज। यश धुल आपके क्रिकेट से रिलेटेड है, तो आपका ओनली टू यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। Fifteenth, which of the following is not correct regarding the sound, ध्वनि के संबंध में इनमें से कौन सा सही नहीं है ये पूछ रहा है। Sound can travel through vacuum. In human beings the vibration of vocal cords produces sound. Unpleasant sounds are called noise. Frequency is experts, uh, expressed in hertz. Sound की अगर हम बात करें तो ये एक आपकी मैकेनिकल वेव होती है, मैकेनिकल वेव होती है आपकी ये, और ये लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है जिसमें कि जो मीडियम के पार्टिकल्स होते हैं vibrate in the direction of wave का प्रोपगेशन, तो लॉन्गिट्यूडनल वेव होती है आपकी ये। साउंड की जो वेव्स है मैक्सिमम इसकी स्पीड होती है सॉलिड में, देन लिक्विड में, देन गैस में। सबसे जो जो मैक्सिमम स्पीड होती है ना साउंड की, वो स्टील में नहीं एल्यूमिनियम में होती है, देन स्टील में होती है, याद रखना। इस बार सीजीएल 2022 में क्वेश्चन देके कंफ्यूज कर दिया गया था, लेकिन पहली बार क्वेश्चन नहीं पूछा। ये इससे पहले एसएससी और एनटीपीसी में देख रहा था, रेलवे वगैरह में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि 25 डिग्री सेल्सियस पे साउंड की स्पीड किस में ज़्यादा होगी, तो एल्यूमिनियम में ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू स्टील। और साउंड आपका वैक्यूम यानी कि निर्वात में ट्रैवल नहीं कर सकता है, जो कि लाइट वेव कर सकती है। लाइट वेव की अगर बात करें तो ट्रांसवर्स वेव होता है जहाँ पे जो मीडियम होते हैं वाइब्रेट करते हैं परपेंडिकुलरली, तो आपकी ट्रांसवर्स वेव होती है और ये आपकी वैक्यूम में ट्रैवल कर सकती है और इसको हम पोलराइज कर सकते हैं, यानी कि ये पोलराइज हो जाएगी, but sound wave can not be polarised, ठीक है, कैन नॉट बी पोलराइज्ड, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, can travel through vacuum, not पूछा है, आप अपने आप आंसर हो गया वन। फ्रीक्वेंसी हम हर्ट्ज में मापते हैं और वही हर्ट्ज को हम सेकेंड इनवर्स भी बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं, और डेसिबल क्या होता है, डेसिबल आपका डेसिबल मेजर करता है लाउडनेस ऑफ साउंड को, ठीक है, लाउडनेस को मेजर करता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, the reproduction in yeast happens by the process of, yeast में प्रजनन किस प्रक्रिया से होता है, बडिंग, फ्रैगमेंटेशन, स्पोर फॉर्मेशन या फिर फर्टिलाइजेशन। रिप्रोडक्शन क्या होता है, रिप्रोडक्शन वो प्रोसेस होता है जहाँ पे ऑफस्प्रिंग्स बनते हैं, जैसे हम लोग रिप्रोडक्शन से ही बने हैं, राइट। इसमें होता क्या है, दो तरह के रिप्रोडक्शन होते हैं, एक होता है आपका एसेक्सुअल और दूसरा होता है सेक्सुअल। सेक्सुअल तो हम सभी जानते हैं कि भाई मेल और फीमेल मिलते हैं इसमें, फिर मेल गैमीट का फॉर्मेशन होता है, फीमेल गैमीट का फॉर्मेशन होता है, दोनों मिलते हैं, एम्ब्रियो बनता है और एक ऑफस्प्रिंग, एक बच्चा होता है, ठीक, that is called as sexual reproduction. Asexual में क्या होता है, इसमें मेल और फीमेल की जरूरत नहीं पड़ती है, सिर्फ एक ही, एक ही हम बोल सकते हैं ऑर्गेनिज्म अपने ऑफस्प्रिंग्स को प्रोड्यूस कर देता है।
एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत टाइप के होते हैं। सेक्सुअल बस हम क्या पढ़ते हैं, सेक्सुअल में सिर्फ हम प्लांट में पढ़ते हैं जो कि हम पढ़ चुके हैं। फ्लावर में मैंने आपको बताया था मेल पार्ट होता है क्या, मेल पार्ट होता है एंथर, उसमें पॉलन ग्रेन्स और फिलामेंट, स्टेमेन बोलते हैं। फीमेल पार्ट होता है स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, कलेक्टिवली बोलते हैं पिस्टल। वो मेल पार्ट फीमेल पार्ट। फिर ओवरी, जो ओवरी के अंदर ओव्यूल्स हैं, सीड बनते हैं, ओवरी फ्रूट बनता है, वो सब देखे थे। वो प्लांट में वो रिप्रोडक्शन हो रहा था। यहाँ पे फिर एक होता है एनिमल में रिप्रोडक्शन। एनिमल में हम ह्यूमंस का पढ़ते हैं कि ह्यूमंस में किस तरह का रिप्रोडक्शन होता है, जो कि आपके एग्जाम में शायद ही क्वेश्चन पूछा जाता है, बिकॉज सभी जानते हैं, है ना। एसेक्सुअल का आपसे पूछा जाता है यहाँ पे। एसेक्सुअल में बहुत टाइप्स होते हैं। सेक्सुअल में उतने टाइप्स नहीं जितने एसेक्सुअल में है। जैसे सबसे पहला आपको बड, कोई ऑर्डर नहीं है, बस हम लोग ऐसे ही पढ़ रहे हैं, ये बडिंग होता है। बडिंग में क्या होता है, बडिंग में जैसे ये, ये आपको देखने को मिलेगा, एग्जाम्पल हाइड्रा हो गया, ईस्ट हो गया, इसमें आपको देखने को मिलेंगे बडिंग। बड एक छो, छोटा सा निकलेगा, धीरे धीरे वहीं पे बड़ा हो जाएगा और बड़ा हो जाएगा, इतना बड़ा हो जाएगा कि टूट के अपना बन गया। तो एक हाइड्रा से दूसरा हाइड्रा, हाइड्रा या फिर ईस्ट बन गया, यहाँ पे किसी दूसरे हाइड्रा की जरूरत पड़ी नहीं पड़ी, तो यहाँ पे ऑफस्प्रिंग इसका बन गया। ये आपका ध्यान रखना अलग होता है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन से। मतलब ध्यान से सुनना, जब आपकी गर्मियाँ होती हैं, खे मतलब एकदम सूखा पड़ा रहता है चट्टान एकदम, बारिश होती है घास उगाती है। ये घास कहाँ से उगाई, घास किसी ने बोई तो है नहीं, कहाँ से उगाई है? सी ए पी एफ 2022 में क्वेश्चन पूछा गया इस पर। क्वेश्चन मतलब ये था, मतलब आप इसको इस तरह से समझो कि वो घास से कुछ ऐसे स्टेम से पड़े हुए हैं, वो क्या करेगा, वो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन हो गया उसमें, ठीक है, ये चीज़ समझिएगा। फिर अब यहाँ पे आते हैं दूसरा टाइप है, ये होता है आपका फ्रैगमेंटेशन बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं फ्रैगमेंटेशन। ये देखने को मिलता है, ये जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये है स्पाइरोगैरा के पिक्चर। जो एग्जाम्पल्स दे रहा हूँ मैं यही एग्जाम्पल्स ही पूछे जाएंगे, कोई और एग्जाम्पल नहीं पूछेगा आपसे वो पेपर में, that is for sure. Spirogyra, Spirogyra में क्या होता है, ये फ्रैगमेंट टूटा, जैसे एक टूटा, एक टूटा, एक टूटा, फिर फर्दर ये पूरे स्पाइरोगैरा में डेवलप हो गया, पूरे स्पाइरोगैरा में डेवलप हो गया, पूरे स्पाइरोगैरा में डेवलप हो गया। फिर आते हैं ये पोर फॉर्मेशन, ये आपको देखने को मिलता है, ब्रेड में फफूंदी लग जाती है आपकी, फंगस लग जाता है। फंगस में धागे लाइक स्ट्रक्चर देखते हैं, thread like, that are called as hyphae. ये हाइफे होते हैं आपके थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स। उसमें लगे होते हैं स्पोरांजिया। स्पोरांजिया में, स्पोरांजियम, स्पोरांजिया में छोटे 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 स्पोर्स होते हैं जिनको स्पोरांजिया बोलते हैं। इससे आपका ये पूरा, पूरा राइजोपस बनता है। तो याद रखना राइजोपस में ये आपको देखने को मिलता है क्या, स्पोर फॉर्मेशन। फिर है आपका बाइनरी फिशन। बाइनरी फिशन सबसे सिंपल है, ये आपको अमीबा में देखने को मिलता है। अमीबा भैया क्या है, जैसे कि ये है, ये इनका न्यूक्लियस है, थोड़ा सा फैलना चालू करेंगे ये और इनका न्यूक्लियस भी, और फैलेंगे ये, इनका न्यूक्लियस भी, फिर इस तरह से फैलेंगे, देख रहे हो, मतलब इस तरह से फैलेंगे कि मतलब टूटने कगार पे आ गए, या फिर इसको इस तरह से देख सकते हो, कि इस तरह से अब ये अब ये आएंगे, ठीक है। न्यूक्लियस इस तरह से होगा, बस अब ये टूटने वाले हैं, इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस, और बस ये टूट गए तो यहाँ पे दो क्या बन गए, एक अमीबा से दो अमीबा बन गए। इसको बोलते हैं बाइनरी फिजन। और एक होता है मल्टीपल फिजन, जो हमें देखने को मिलता है प्लाज्मोडियम में। प्लाज्मोडियम में क्या है, अंदर ही है एक, ठीक है, और अंदर ही खूब सारे प्लाज्मा प्लाज्मोडियम बन गए। ये जो सेल है ये फट गई और सारे प्लाज्मोडियम बाहर निकला है। प्लाज्मोडियम से याद आया कुछ? प्लाज्मोडियम क्या है, एक तरह का प्रोटोजोआ है, जो कौन सी बीमारी करता है, मलेरिया करता है। इसको कैरी कौन करता है, फीमेल एनोफिलीज मस्कीटो कैरी करता है। मलेरिया डे कब मनाते हैं, 25 अप्रैल को मनाते हैं। सिंचोना छाल होती है जो कि क्विनाइन दवा बनाने के लिए यूज़ की जाती है, जो इसको ट्रीट करता है। सिंचोना जो है आपको कौन से टाइप ऑफ फॉरेस्ट में देखने को मिलेगा, ये है आपका प्लेनेरिया भैया, कल मिला था हमको, आँख दिखाता है ये हमारा प्लेनेरिया। प्लेनेरिया में क्या हो रहा है, जैसे ये बी ऊपर का टूटा, बीच का टूटा या फिर नीचे का टूटा, तो इसमें पूरा प्लेनेरिया में डेवलप हो जाता है। जैसे कि अगर मान लो इसका ये हिस्सा टूटा, पूरा प्लेनेरिया बन जाता है, पूरे में रीजनरेट हो जाता है। बीच का टूटा, पूरे में रीजनरेट हो जाता है। प्लेनेरिया से कल याद आना चाहिए जब हम पढ़ रहे थे लिवर फ्लूक प्लानेरिया, तो हमने पढ़ा था ये किसके एग्जाम्पल्स होते हैं, लिवर फ्लूक, प्लानेरिया, और गलती से मैंने वुचेरिया बोल दिया था, थोड़ा प्लेनेरिया से थोड़ा सा राइम कर रहा था इसलिए निकला Wuchereria, but that was tape worm, या फिर ठीक है टेप वॉर्म। ये तीनों होते हैं फ्लैट वॉर्म्स। ये किस तरह से होते हैं, ये तीनों होते हैं हमारे फ्लैट वॉर्म, जिनको हम चपटे कर्मी बोलते हैं, दैट इज लैटी हेलमिन्थिस, ठीक है, लैटी हेलमिन्थिस, लेटी हुई बॉडी है, दैट इज ये होते हैं फ्लैट वॉर्म्स। जो मैंने वुचेरिया बताया था, वुचेरिया होता है आपका निमैटोड का एग्जाम्पल। निमैटोड क्या होते हैं, निमैटोड होते हैं एस्चेलमेंथिस बोलते हैं इनको, सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, ये आपके होते हैं स्यूडोसिलोमेट्स। और एक चीज़ कि प्लानेरिया हमारे कैसे होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, मोटाइल होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं। और जो लिवर फ्लूक होते हैं ये पैरासिटिक इन नेचर होते हैं, परजीवी होते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, रिप्रोडक्शन ईस्ट में किस तरह से हो रहा है, ये जब अभी हम लोग बायोलॉजी इलेवन एम में कर रहे हैं, वैसे तो इनफ है, ठीक है, जो मैंने आपको बताया ना, एक और अभी बता देता हूँ, आंसर इसका होगा क्या होगा, बडिंग, बड बन रहा था इसमें, ठीक है। एक होता है आपका क्या बोलते हैं उसको, एक सेकंड रुको, अरे क्या बोलते हैं उसको, हाँ वेजिटेटिव प्रोपोगेशन ही होता है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। उसमें ये होता है जैसे कि इसमें आ, होता है ग्राफ्टिंग, आपने ये किया भी होगा, जैसे कि दो गुलाब की डंडी को स्टेम को ऐसे बांध दो तो एक नए तरह का गुलाब मिल जाता है, है ना, ग्राफ्टिंग होता है। लेयरिंग होती है, लेयरिंग आप पहली बार हो सकता है सुन रहे हो। लेयरिंग में होता ही है जैसे कि ये लेमन वगैरह में करते हैं हम, लेमन जैसे कि होता ही है, जैसे ये स्टेम है, स्टेम को थोड़ा एक्सटेंड करेंगे, ज़मीन में गाड़ देंगे, वो एक नया पूरा बन जाएगा, फिर काट देंगे इस तरह से, वो लेयरिंग कहलाता है। तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के टाइप्स होते हैं, यही पूछेगा आपसे, बस याद कर लो। वैसे इलेवन वाली क्लास में भी हम जल्दी करेंगे। P S L V orbital experimental module is associated with which organization?
यानी कि जो आपका P S L V orbital experimental module POEM किस संगठन से संबंधित है। P S L V, G S L V सब आपने सुने होंगे, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, इसरो से संबंधित है। अब P S L V, G S L V होते क्या वो भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो P S L V full form होता है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। इसमें आपकी होती हैं चार स्टेजेस ऑफ जो लिक्विड फ्यूल होता है आपका, सॉरी जो फ्यूल होता है जिसमें सॉलिड लिक्विड सॉलिड लिक्विड इस तरह से आपका होता है पी एस एल वी में। बहुत ही रिलायबल होता है और इसमें हम यूज़ करते हैं जब हमें कोई अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट लॉन्च करनी होती है ना, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जब हमें लॉन्च करनी होती है, या फिर हमें कोई रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट लॉन्च करनी होती है, रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट लॉन्च करनी होती है, तब हम यूज़ करते हैं इसका, और काफ़ी ज़्यादा रिलायबल होती है। और इसको हम लॉन्च करते हैं सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में, सन सिंक्रोनस ऑर्बिट जो कि आपका एक लो अर्थ ऑर्बिट का पार्ट होता है। बात वहीं अगर करें जी एस एल वी की, that is that is called as geosynchronous launch vehicle. इसमें होते हैं आपकी तीन स्टेजेस, थ्री स्टेजेस होती हैं जिसमें कि हम सॉलिड, लिक्विड और एक क्रायोजेनिक फ्यूल का यूज़ करते हैं। क्रायोजेनिक फ्यूल पीएसएलवी में यूज़ नहीं होता है, ये एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर है। और अगर हम जीएसएलवी की बात करें, इसको हम यूज़ करते हैं अगर हमें कोई कम्युनिकेशन सैटेलाइट को लॉन्च करना होता है। एक बार क्वेश्चन भी इस तरह से बना था कि भाई अर्थ के रिस्पेक्ट में इसका टाइम पीरियड कितना होता है, इस तरह से कोई क्वेश्चन बना था, तो 24 आवर्स होता है, क्योंकि ये उसी मतलब इसका जो टाइम पीरियड होता है अर्थ के टाइम पीरियड के बराबर होता है, जहाँ पे इसको लॉन्च किया जाता है कम्युनिकेशन सैटेलाइट को, जियो सिंक्रोनस जो आपका ऑर्बिट होता है उसमें। तो स्टेशनरी अपीयर होती है, जैसे सैटेलाइट एकदम स्टेशनरी है, क्यों? क्योंकि वो अर्थ की स्पीड से, रोटेशन की स्पीड से, यानी कि जब हमारी अर्थ एक रोटेशन तेईस घंटे और छप्पन मिनट कंप्लीट करती है, उसी में अपना भी रोटेशन कंप्लीट करती है, तो इसका भी टाइम पीरियड ट्वेंटी फोर आवर्स का होता है और स्टेशनरी अपीयर होती है इसीलिए, ठीक है। और बाकी तो इसमें और ज़्यादा कुछ है नहीं, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, इसरो। अगले क्वेश्चन पे आते हैं eighteen, who was professor Prasanta Chandra Mahalanobis. Professor Prashant Chandra Mahalanobis कौन थे? Economist who won a Nobel Prize and artist who painted the painting of Bharat Mata, Indian scientist and uh, statistician, a doctor who invented a new surgical method. तो economist who won a Nobel Prize, तो इंडियन नाम लग रहा है, इंडियंस दो ही रहे हैं इकोनॉमिक्स जिन्होंने नोबेल जीता। एक तो हमारे अमर्त्य सेन जी, कब? 1998 में, और दूसरे हमारे अभी रिसेंट में रहे हैं लेटेस्ट वाले अभिजीत बनर्जी, अभिजीत बनर्जी और उनकी वाइफ ईस्थर डुफ्लो। तो अभिजीत बनर्जी जी ने 2019 में, इनकी बुक हमने याद किया था, आ, क्या नाम था उसका, good economics for the bad times, ठीक है। पहले हमारे कौन थे नोबेल प्राइज जिनको मिला था? He was Rabindranath Tagore in 1913 in the literature category for Gitanjali. तो अब यहाँ पे अगर बात करें तो ये तो होगा नहीं। An artist who painted the painting of Bharat Mata, ये किया था अबनींद्रनाथ टैगोर जी ने, जब ये बंगाल पार्टीशन हुआ था ना उसके टाइम पे किया था उन्होंने, अबनींद्रनाथ, अबनींद्रनाथ टैगोर जी ने।
ठीक, ये भी नहीं होगा। He was an Indian scientist and statistician. इन्हीं के बर्थ डेट पे हम 29 जून को सेलिब्रेट करते हैं स्टैटिस्टिक्स डे, यानी कि सांख्यिकी दिवस। इनकी, इन्हीं के मॉडल पे बेस्ड था सेकंड फाइव ईयर प्लान। अच्छा, उनतीस जून से याद आता है मुझे कि 29 जुलाई को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं, 29 जुलाई को। बाकी 5 जून को आपको पता है हम एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट करते हैं और 29 जुलाई को हम सेलिब्रेट करते हैं international tiger day. International tiger day से क्या याद आता है आपको कि हमने प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च किया था? प्रोजेक्ट टाइगर हमने लॉन्च किया था 1973, 1973 में। कहाँ से? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से, जो कि हमारा पहला नेशनल पार्क था, established in the year 1936 में। क्लियर? सर्जिकल मेथड से आपको क्या याद आते हैं? सुश्रुत जी का आपको नाम याद आना चाहिए। फादर ऑफ इंडियन सर्जरी बोलते हैं, फादर ऑफ इंडियन मेडिसिन बोलते हैं चरक जी को। चरक संहिता इन्होंने लिखी थी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं nineteenth. The Dronacharya award was first handed out in 1985 and the first Dronacharya award winner was. तो द्रोणाचार्य अवार्ड सबसे पहले 1985 में दिए गए थे। पहले द्रोणाचार्य अवार्ड ही हमारे कौन बने थे? ये थे बी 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 बालचंद्र भास्कर भागवत, जो किस उससे रिलेट करते थे आपके स्पोर्ट्स से, ये रेसलिंग के कोच थे, इनको मिला था। बट इनको सिर्फ अकेले नहीं मिला था, और भी लोग थे, जैसे कि एक बार क्वेश्चन इस तरह एसएससी ने पूछा था, तीन नाम दे दिए थे और चौथा था ऑल ऑफ the above. तो वो नाम थे ओम प्रकाश भारद्वाज, ठीक है, बी से भारद्वाज और बी से बॉक्सिंग से रिलेटेड थे आपके ये, और एक और थे आपके ओम नंबियार, ओम नंबियार, और ये आपके एथलेटिक्स से रिलेटेड थे, एथलेटिक्स। बात अगर करें हंसा शर्मा, तो first female to get Dronacharya, ये पहली फीमेल थे जिनको द्रोणाचार्य अवार्ड मिला। क्लियर? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, that is twentieth. The important system components like the central processing unit, CPU and random access memory RAM modules are connected directly to the. तो डायरेक्टली किससे कनेक्टेड होते हैं? Magnetic tape, motherboard, optical disc या फिर फ्लैश मेमोरी। तो ये दोनों आपस में कनेक्टेड होते हैं मदरबोर्ड। और मदरबोर्ड से मुझे याद आता है कि कंप्यूटर के लिए आपको जल्द ही, खासकर वो स्टूडेंट जो सी जी एल मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर इन जनरल भी जो सी एच एस एल वगैरह में, कंप्यूटर के आपको लेक्चर्स देखने को मिलने वाले हैं। जल्दी इसके रिगार्डिंग काम मैंने चालू करवा दिया है, तो मोस्ट प्रॉब्ली आपके अमन सर ये रिकॉर्डेड क्लास आपकी लेने वाले हैं, जिसमें कि वो पूरा कंप्यूटर आपको करवाने वाले हैं। एंड ट्रस्ट मी, जब वो होगा तो फिर आपको खुद ही अंदाज़ा लगेगा, जिस तरह से मैंने आपका जीके करवा रहा हूँ उसी तरह से आपका कंप्यूटर भी पूरी तरह से सिक्योर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, and that is the northern plains of India are formed up of which soil. Bharat के उत्तरी मैदान किस मिट्टी से बने हुए हैं? अगेन आसान क्वेश्चन है, आंसर तो आप दे देंगे क्वेश्चन का, बट यहाँ से जो मुझे चीज़ें बतानी हो यहाँ पे ध्यान से सुनिए। होता क्या है, ये हमारे हैं हिमालयन रीजन, यहाँ से जब नदियाँ आती हैं, ठीक है, इस तरह से कुछ इनका बहाव होता है। जब यहाँ पे आती हैं तो क्योंकि एकदम से काफ़ी फ्लडी, मतलब काफ़ी एकदम बहुत ज़्यादा वाटर लेके आती हैं, तो इसको हम बोलते हैं जोन, बोल, बोलते हैं इसको भाबर जोन, ठीक है। इसको बोलते हैं तराई जोन और इसको बोलते हैं जोन को एलुवियल फ्लड प्लेन्स। क्या बोलते हैं? एलुवियल फ्लड प्लेन्स के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। अब ये जो भाबर होता है ना, इसकी फीचर, कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये होते हैं कि यहाँ पे बड़े-बड़े आपको स्टोन्स देखने को मिलेंगे, पत्थर लेके आते हैं, क्योंकि ऊपर से अभी मैंने अब थोड़ी देर पहले बताया था जब रिवर यहाँ पे आती है अपर कोर्स में तो इरोजनल फीचर डोमिनेट करते हैं, यानी चीज़ों को तोड़ते फोड़ते निकल के आते हैं। और एकदम से मुझे अभी क्वेश्चन याद आया एंड that is कि मैंने मियांडर बताया था, लेकिन मैं आपको ये बताना भूल गया या या फिर आपसे ये पूछना भूल गया कि कौन सी रिवर है जो मियांडर करती है अपने यूथफुल स्टेज में, बिकॉज अभी बताया था मियांडर आपकी, जो अपने जो मेच्योर स्टेज होता है, ये होता है इसका अपर कोर्स होता है रिवर का, जिसको जो कि इसका यूथफुल स्टेज होता है, ये होता है मिडिल कोर्स जिसका मैच्योर स्टेज होता है, और ये लास्ट होता है, इसको बोलते हैं old stage, youthful stage, mature stage और ओल्ड स्टेज। तो भाबर की अगर हम बात करें तो ये चीज़ आपको क्लियर है, यूथफुल स्टेज में काफ़ी यूथ, काफ़ी स्पीड होती है, काफ़ी वेलोसिटी होती है, तो चीज़ों को तोड़ती हुई तोड़ती हुई आती है, इरोजन करते हुए आती है और उस इरोजन मटीरियल को यहाँ पे डिपॉजिट करती है, दैट इज स्टोन. यहाँ पे जो रिवर है वो डिसअपियर हो जाती है, गुम हो जाती है। गुम कहाँ हो जाती है? इन बड़े बड़े पत्थरों के बीच में गुम हो जाती है। तराई में वो जो स्ट्रीम ऑफ रिवर है ये री एमर्ज होती हैं। ये कीवर्ड आपको देखने को मिलेंगे। ये आपका काफ़ी मार्शी और स्वैम्पी एरिया होता है, काफ़ी दलदलीय क्षेत्र होता है। कुछ नेशनल पार्क जैसे दुधवा नेशनल पार्क, ये सब आपको तराई क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। और एलुवियल फ्लड प्लेन्स हमारे दो कैटेगरी में डिवाइड होते हैं, ये होते हैं आपके खादर, ठीक है, और भांगर, खादर और भांगर। तो याद, मतलब इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये भाभर है, भाबर, ये बेल्ट है, बेल्ट है, ये आपका टाइप है एलुवियल फ्लड प्लेन्स का। इसमें होता क्या है कि जब हमारी सॉइल आती है ना, तो यहाँ पे जो एकदम मुहाने पे जो होती है खादर होती है, जो हर साल रिन्यू होती है, ये न्यू एलुवियम है और हर साल ये रिन्यू होती रहती है, नई नई आती रहती है आपका। भांगर जो यहाँ पे साइड में डिपॉजिट हो जाती है, that is called as Bhangar, मतलब ओल्ड होती है, हर साल रिन्यू नहीं होती, तो बेटर आपकी होती है खादर। क्लियर हो गई इतनी चीज़? तो आंसर तो बड़ा आसान सा था एलुवियल सॉइल, बट ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए बिकॉज इस पर भी क्वेश्चन बन सकता है, बना भी है। Startup India scheme, which aims at developing an ecosystem that promotes and nurtures entrepreneurship across the country, was launched in. तो स्टार्टअप इंडिया योजना जिसका उद्देश्य एक ऐसा पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करना है जो देश भर में उद्यमशीलता को बढ़ावा देता है, उसका पोषण करता है, कब शुरू किया गया था? तो इसको लॉन्च किया गया था 16 जनवरी 2016 को, और क्योंकि 16 जनवरी 2016 को लॉन्च किया गया था इसी वजह से इसको हम 16 जनवरी को क्या मनाते हैं, 16 जनवरी को स्टार्टअप दिवस मनाते हैं, स्टार्टअप दिवस। इससे मुझे एक और चीज़ याद आती है, एक स्कीम एंड दैट इज़ मुद्रा, उस पर भी आते हैं, बट कुछ चीज़ें startup scheme, startup India scheme से रिलेटेड आपकी। तो स्टार्टअप इंडिया स्कीम में कुछ क्राइटेरिया ये होते हैं। पहली बात तो इसको रिकॉग्नाइज कौन करता है, DPIIT, Department of department of promotion of industry and internal trade या फिर department for promotion of industry and internal trade इसका फुल फॉर्म है, जो कि आपका ministry of commerce and industry के तहत आता है। ये स्टार्टअप इंडिया स्कीम के तहत इनको रिकॉग्निशन देता है स्टार्टअप्स को। स्टार्टअप के लिए रिकॉग्निशन के लिए कि 10 साल से ज़्यादा ना हुए हों, एक तो ये है, और दूसरा ये है कि उसका जो टर्नओवर है वो 100 करोड़ से ज़्यादा का ना हो तो उसको स्टार्टअप बोला जाएगा। टर्नओवर और ये है पीरियड जो ऑफ एग्जिस्टेंस है 10 साल से ज़्यादा का ना हो, कम होना चाहिए। अब यहाँ पे मुद्रा की इसलिए मुझे याद आई बिकॉज पहले दिन ही मुद्रा पे क्वेश्चन आया था सीजीएल 2023 में, आई थिंक पहली शिफ्ट में आया था, फिर किसमें तो नहीं पता है, बट क्योंकि मैंने रिव्यू करवाया था इससे मुझे पता है कि मुद्रा का फुल फॉर्म पूछा था। तो मुद्रा का फुल फॉर्म क्या होता है? मुद्रा का फुल फॉर्म होता है micro units development, micro units development, ठीक है, micro units development and refinance agency limited, refinance agency limited. Mudra launch करी गई 2015 में, जिसमें कि लोन्स अप टू 10 लाख दिए गए, लोन्स अप टू 10 लाख दिए जाते हैं 10 लाख तक के। तीन कैटेगरी में इनको डिवाइड किया गया है और ये जो लोन्स होते हैं ये कोलैटरल फ्री लोन्स होते हैं। दैट मीन कि यहाँ पे आपको कुछ गिरवी नहीं रखना होता है, बिना गिरवी रखे आपको ये लोन मिलता है। शिशु, किशोर और तरुण, तीन तरह के इसमें लोन मिलते हैं ऑन द बेसिस कि कितना लोन मिल रहा है उस बेसिस पे। शिशु वो होता है जहाँ पे लोन अप टू पचास हज़ार मिलता है। अगर पचास हज़ार से लेके पाँच लाख तक का मिल रहा है तो वो किशोर लोन के तहत आएगा, और अगर पाँच लाख से लेके दस लाख तक आ रहा है दैट इज कॉल्ड एज तरुण वाला लोन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं 23। In dash the Muslim League had moved a resolution demanding independent states for Muslims in the north western and eastern areas of the country. Dash Muslim League ने देश के उत्तर पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्रों में मुसलमानों के लिए स्वतंत्र राज्य की मांग करते हुए एक प्रस्ताव पेश किया। 1940, 42, 46 या फिर 35। तो ये मुस्लिम लीग ने ये हरकत करी थी पहली बार 1940 में। <clears throat> 1940 से आपको याद आना चाहिए अगस्त ऑफर। अगस्त ऑफर जब आया था 1940 में, इसके अगेंस्ट में क्या हुआ था, इंडिविजुअल सत्याग्रह, सब सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। पहले हमारे आचार्य विनोबा भावे थे जिन्होंने आपका भूदान मूवमेंट 1953 में फ्रॉम पोचमपल्ली गांव ऑफ तेलंगाना वहाँ से स्टार्ट किया था। दूसरे हमारे इंडिविजुअल सत्याग्रही थे जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, तो 1940 में इस मुस्लिम लीग ने मांग रखी थी, जिसकी स्थापना कब हुई थी, 1906 में हुई थी, ढाका बांग्लादेश में हुई थी, जो प्रेजेंट डे बांग्लादेश है। तब ईस्ट पाकि तब तो बंगाल होता था, फिर उसके बाद ईस्ट पाकिस्तान बना और उसके बाद 1971 में हमने इसको लिबरेट करवाया, इससे पाकिस्तान से आज़ाद करवाया और बांग्लादेश बना। वो किसने फॉर्म किया, नवाब सलीम उल्ला ने इसको फॉर्म किया था। ठीक है, और ये आप देखिए 1906 यानी बंगाल पार्टीशन के जस्ट एक साल बाद ये फॉर्म हुई थी। ठीक है, ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए। 1942 में क्या आया था? 1942 में क्रिप्स मिशन भारत आया था, जिसके अगेंस्ट में क्या हुआ था, हमने क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया था, जिसके रिगार्डिंग हमने कल चीज़ें देखी थी कि क्विट इंडिया मूवमेंट में आपकी पैरेलल गवर्नमेंट सेटअप हुई थी। पैरेलल गवर्नमेंट जैसे कि आपकी बलिया में चिट्टू पांडे ने सेटअप की थी, जातीय सरकार ने महाराष्ट्र में सेटअप करी थी, तो और ये आपकी प्रति सरकार विद्युत वाहिनी इन बंगाल, ये हम लोगों ने चीज़ें याद रखी थी। 1946 से हमें याद आना चाहिए कि कैबिनेट मिशन भारत आया था। कैबिनेट मिशन में तीन लोग थे, A V Alexander, sir Stafford Cripps और पैथिक लॉरेंस। पैथिक लॉरेंस उसके चेयरमैन थे। इसी के बेसिस पे हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली संविधान सभा का गठन भी किया गया था। 1935 से याद आना चाहिए कि 1935, और एक चीज़ कि क्विट इंडिया में डू और डाई का स्लोगन दिया था गांधी जी ने। इसी के टाइम पे आपके अरुणा आसफ अली, उषा, उषा मेहता जी ने रेडियो वगैरह ये सब सेटअप किया था। लीडरलेस मूवमेंट था आपका ये क्रिप्स क्विट इंडिया मूवमेंट। 1935 से याद आना चाहिए कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है आपका 1935 का, जिसने, जिससे सबसे ज़्यादा चीज़ें हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में ली। पहली चीज़ इसने क्या किया था, इसने डायरकी को अबॉलिश किया प्रोविंसेस पे, अबॉलिश्ड प्रोविंसेस में डायरकी को अबॉलिश किया और डायरकी को इंट्रोड्यूस किया सेंटर पे, सेंटर में, ठीक है। और डायरकी को प्रोविंसेस से अबॉलिश करके इसने प्रोविंसेस को ऑटोनॉमी दी, that is it established provincial autonomy उनको दे दी। 11 प्रोविंस थी, उनमें से 6 प्रोविंस के 6 आउट ऑफ 11 प्रोविंस में इसने बाई कैमरलिज्म स्टार्ट किया, द्विसदनी विधानमंडल स्टार्ट किया, बाई कैमरलिज्म। यही बाई कैमरलिज्म सेंटर लेवल पे सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 लेके आया था, जिसको मॉन्टेग्यू चेल्सफोर्ड रिफॉर्म्स बोलते हैं। वही Montagu Chelmsford reforms, Montagu Chelmsford इसलिए बोलते हैं, मॉन्टेग्यू सेक्रेटरी था, चेल्सफोर्ड वाइस रॉय था। सेक्रेटरी कौन होता था? ब्रिटेन का एक एमपी होता था। सेक्रेटरी की पोजीशन कब स्टैब्लिश करी गई? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 से सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की पोजीशन क्रिएट की गई, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, जिसको कि अबॉलिश किया गया, खत्म किया गया 1947 के एक्ट से। खैर, इसी ने सेपरेट इलेक्टोरेट, पृथक निर्वाचन को एक्सटेंड किया एंग्लो इंडियन क्रिश्चियंस को। 1909 वाला लाया था सेपरेट इलेक्टोरेट को मुस्लिम्स के लिए, इसने उसको एक्सटेंड किया। क्लियर है? और क्या आपको याद आना चाहिए? ठीक है, डायरकी वगैरह। और डायरकी होती क्या है? डायरकी का मतलब होता है द्वैत शासन, जहाँ पे प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स को फर्दर रिजर्व्ड सब्जेक्ट्स और ट्रांसफर सब्जेक्ट में बांट दिया जाता है। इसने एक ऑल इंडिया फेडरेशन बनाने की बात की थी जो कभी एग्जिस्टेंस में आ नहीं पाया। पब्लिक सर्विस कमीशन के बनाने की बात कही थी, फेडरल कोर्ट बनाने की बात कही थी, ये सारी चीज़ें इसने बात कही थी। और प्लस सेंट्रल बैंक आरबीआई जो बना था वो इसके तहत बना था। आरबीआई से याद आना चाहिए हिल्टन यंग कमीशन एक बैठा था 1926 ने, जिसने इसके सेटअप का रिकमेंडेशन किया था। हिल्टन यंग कमीशन सीजीएल 2023 पे क्वेश्चन आया था। तो आरबीआई वैसे सेटअप कब हुआ था आरबीआई? 12 अप्रैल 1935 को। कलकत्ता में हेडक्वार्टर था, अभी कहाँ है? बॉम्बे। पहले इसके कौन थे? ये ओ एस ओ स्मिथ थे, इसके पहले जो चेयरमैन हम बोल सकते हैं, नॉन इंडियन। फिर पोस्ट इंडिपेंडेंस हमारे सी डी देशमुख बने, सी डी देशमुख। इससे पहले ओ स्मिथ थे सबसे पहले, लेकिन वो अंग्रेज थे। पोस्ट इंडिपेंडेंस सी डी देशमुख बने।
क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। और आरबीआई से और भी चीज़ें आप याद कर सकते हैं कि भाई मॉनेटरी पॉलिसी लाता है और फर्दर मॉनेटरी पॉलिसी टूल में क्या क्या होते हैं, C R, S L R, repo rate, reverse repo rate, ये सारी चीज़ें। क्लियर हो गए ये चीज़। आगे बढ़े twenty fourth, Thangka painting style depicts dash deity. Thangka painting शैली किस देवता को दर्शाता है? इस्लामिक, बुद्धिस्ट, ज्यूस या फिर हिंदू? थांका, थांगटा, बूमला, बूमडिला, यंग, ठीक है, ला ला का, ये सब कहाँ देखने को मिलते हैं? आपके हिमालयन रीजन में, नॉर्थ ईस्ट में। वहाँ कौन रहते हैं? इस्लामिक, ज्यूइश, हिंदू नहीं, बुद्धिस्ट रहते हैं ज़्यादातर। एक्चुअल में ये पेंटिंग यूजुअली आपको अरुणाचल में देखने को मिलती है, तो अगर कभी स्टेट आपसे पूछ ले तो आंसर आप देंगे क्या? आंसर आप देंगे अरुणाचल प्रदेश। बाकी भी यहाँ पे जल्दी से पेंटिंग्स देख लेते हैं। पेंटिंग्स जैसे कि मधुबनी, ठीक है, मधुबनी पेंटिंग हो गई आपकी। वर्ली पेंटिंग कहाँ से बिलोंग करती है, और काली घाट पेंटिंग, काली घाट, फाड़ पेंटिंग, ठीक है, कलामकारी पेंटिंग, कलाम कारी पेंटिंग, और हम्म, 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 पट्टा चित्रा, पट्टा चित्रा पेंटिंग और मिनिएचर, ठीक है। तो मधुबनी सभी जानते हैं I think, Bihar. Worli, Worli Bandra sea link कहाँ है? महाराष्ट्र, ठीक। काली घाट, काली घाट की अगर बात करें कैलकाटा में, याद कैसे रखेंगे? काली जी की पूजा कहाँ की जाती ज़्यादा? बंगाल में, तो उस उन्हीं के नाम पे ये काली घाट, ठीक है। फाड़ पेंटिंग राजस्थान में का, और ये क्या है? कलामकारी, राम नहीं है ये, ठीक है, कलामकारी है ये, ठीक है। कलामकारी आपकी आंध्र प्रदेश में, ये इंपॉर्टेंट है because कहीं से समझ नहीं आ रहा है, हिंट नहीं मिल रहा है कि कौन से स्टेट की हो सकती है कलामकारी। पट्टचित्रा की अगर बात करें ओडिशा में, और मिनिएचर इसको इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में, लेके आए थे मुगल्स, ठीक। Last question twenty fifth and this is the question of the day for you, आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। Who among the following was the first ever badminton player from India to clinch an Olympic medal? निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक पदक जीतने वाला पहला, भारत का पहला बैडमिंटन खिलाड़ी था? श्रीकांत किदाम्बी, साइना नेहवाल, चिराग शेट्टी या फिर पीवी सिंधु। आंसर आप इसका देंगे कमेंट में। बाकी आज का लेक्चर यहाँ पे होता है ख़त्म। उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। नोट्स अगर आप खुद बना रहे हैं वेल एंड गुड, अगर आपको नोट्स चाहिए इस लेक्चर के तो PARMAR ACADEMY ऐप पे सब्सक्रिप्शन बेसिस पे अवेलेबल है। और नोट्स का मैं एक इस नोट्स मतलब एक सैम्पल नोट्स अपलोड कर दूंगा बिकॉज नोट्स अब आपके चेंज होने वाले हैं और बेटर कर दिया गया आपके नोट्स को, और मोस्ट प्रोबेबली आप आपको हिंदी में भी नोट्स मिलेंगे, तो इसके मैं शेयर कर दूंगा जो पब्लिक टेलीग्राम है वहाँ पे, ताकि आप लोग देख सकें, जिनको अगर चाहे देखना है कि भाई नोट्स कैसे हैं और अपना टाइम वो सेव कर सकते हैं, जो आपका नोट्स लिखने में टाइम जाएगा, एक किसी को एक घंटा लगता है, किसी को दो घंटे, ढाई घंटे, तो अपना टाइम सेव कर सकते हैं अगर आपको लगता है तो।
ठीक है, PARMAR ACADEMY ऐप पे वो सब्सक्रिप्शन बेसिस पे अवेलेबल है। बाकी तो ये पीपीटी आपकी शेयर हो जाएगी, डोंट वरी। पीपीटी आपका ये आपको PARMAR SSC Telegram पे मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इससे पढ़ना चाहते हैं इससे पढ़ सकते हैं, इससे नोट्स बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। अगर आपको दूसरे का नोट्स चाहिए, ठीक है, जिसको मैं पे करता हूँ, ठीक है, तो उसके लिए वो है, तो पे करके नोट्स बनवाता हूँ उससे अलग से, तो वो, और वो नोट्स होते हैं आपके कॉपी में नहीं होते, आईपैड में बने होते हैं, और वो आप में से काफ़ी लोग जानते हैं। खैर, मिलते हैं अगले लेक्चर में। थैंक यू। रिवाइज़ करते रहें, मिल और रिवाइज़ करते रहें, और क्या, बस ख़त्म।